इस समबाद को मैं चाहता हूँ कि देश के लिए कोई दिशा बनाने वाला दिशा इस्थातित करने वाला बन जाए। इस द्रख्ष्टी से मैं कुछ तत्याद के बीच रफना चाहता हूँ। हमारे भारत की सिक्षा व्यवस्था के बारे में एक बार अंग्रेजों ने बहुत गंभीर और खराब टिक्पणी की थी। सन 1931 में महात्मा गांदी गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे। और अंग्रेजों की सरकार के साथ उनका वारता लाप चल रहा था। अंग्रेजों की तरफ से जो गांदी जी से संबाद करने वाली टीम थी या उनका जो समू था। उस समू के जो बहुत प्रमुख लोगों में से एक, उन्होंने गांदी जी को एक बहुत खराब बात कही। उन्होंने ये कहा कि अगर अंग्रेज भारत नहीं आते, तो भारत की सिक्षा व्यवस्था तो कभी भी बन नहीं पाती। गांदी जी ने इसका विरोध किया और उन्होंने कहा कि अगर अंग्रेज नहीं आते, तो भारत की सिक्षा व्यवस्था जादा अच्छी होती। क्योंकि अंग्रेजों के आने के पहले की भारत की सिक्षा व्यवस्था बहुत ही उत्तम थी, ये गांदी जी ने कहा, तो अंग्रेज अधिकारियों ने गांदी जी से कहा कि आप ऐसा किस आधार पर कहते हैं, तो गांदी जी ने कहा कि मेरे देश को मैंने बहुत नजदीक से देखा है गाओं गाओं में मैंने प्रवास किया है वहाँ जो कुछ भी सिक्षा व्यवस्था के पुराने खंडहर दिखाई दे रहे हैं उनके आधार पर मैं कह सकता हूँ कि भूद काल में हमारी सिक्षा व्यवस्था बहुत अच्छी थी और बहुत मजबूत थी उसी समय गांदी जी के साथ उन अंग्रेज अधिकारियों का विवाद हो गया और गांदी जी की गोल में जियात्रा समाप्त होने के बाद अंग्रेज अधिकारियों उन्हें अपनी तरफ से एक वक्तव विजारी किया जो लंडन के सभी प्रमुख समाचार पत्रों में छपा और उसमें ये कहा गया कि गांदी जी को अपने देश की सिक्षा व्यवस्था के बारे में गर्व है लेकिन उनके पास इस बात का कोई आधार और सबूत नहीं है कि भारत की सिक्षा व्यवस्था अंग्रेजों के आने के पहले कैसी थी ये गांदी जी के पास कोई प्रमाण नहीं है लिहाजा हम मानेंगे नहीं कि गांदी जी की बात सही है और इस तरह से उस पर एक बहस चल पड़ी भारत लोटने के बाद महात्मा गांदी ने उस बहस को बंद नहीं किया और लगातार उसको जिंदा रखा गांदी जी के जो बहुत नजदी की लोगों में से काम करने वाले एक व्यादी जो इस समय भी जीवित हैं और जो भारत के बहुत प्रमुक इतिहासकारों में माने जाते हैं उनका नाम है प्रोफेसर धरमपाल जब भारत आजाद हो गया पंदर अगस्त उनीस सो सेटालीस को तो प्रोफेसर धरमपाल जो गांदी जी के साथ भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल हुए थे उन्होंने गांदी जी को पूछा कि अच्छा मेरा काम क्या है आजादी आ गई सरकार बन गई अब बताईए मेरा काम क्या तो गांदी जी ने कहा कि دेखो मैं 1931 में गोलमेच संमेलन में लंदन गया था उस समय अंगरेज अधिकारियों ने मुझे ये कहा था कि भारत में अंगरेज अगर नहीं आते तो भारत की सिक्षा व्यवस्था तो कुछ भी नहीं होती मुझे ये बात सही नहीं लगती लेक इकठे करो, दस्तावेज इकठे करो, तथ इकठे करो और उसके आधार पर ये सब के साबित करो कि अंग्रेजों से आने के पहले की भारत की सिक्षा व्यवस्ता कैसी थी। अध्यन और अध्यापन किया, बहुत समय तक वो पढ़ाते रहे, जीविका चलाने के लिए, कुछ पैसा बनाने के लिए, लेकिन मूल उद्देश ये था कि भारतिय सिक्षा व्यवस्ता कैसी थी अंग्रेजों के आने के पहले, उसके प्रमान एकत्रित करना, दस्तावेज ए उनने लिए, उनका एक साथ जब बैठकर विश्लेशन किया, तो पता चला, कि अंग्रेजों के आने के पहले की सिक्षा व्यवस्ता बहुत ही अच्छी थी, अभी थोड़े दिन पहले हमारे देश में एक घटना घटित हुई, वो इस से बहुत जुड़ी हुई है, जो मैं कहने जा रहा हूँ, हमारे देश में जो वरतमान प्रधान मंतरी हैं, डॉक्टर मनमोहन सिंग, ये थोड़े दिन पहले आक्सफोर्ड विश्विद्याले में गए थे, और इनको आक्सफोर्ड विश्विद्याले में मानद डॉक्टरेट की उपादी दी थी, जिस दिन ये इस कारिक्रम में 40 मिनिट का तो व्याख्यान हुआ, डॉक्टर मनमोहन सिंग का, और उसके अलावा कुछ दूसरी आपचारिक्ताएं हुई, मनमोहन सिंग जी ने जो व्याख्यान दिया, इस आक्सफोर्ड विश्विद्याले के पद्वी ग्रहड समारोव में, वो बहुत ह तकलीफ देने वाला था, और किसी भी स्वाभिमानी भारती नागरिक को नीचा दिखाने वाला था, उन्होंने अपने व्याख्यान की शुरुआत ही यहां से की, कि हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं, जो उन्होंने भारत में आकर अपनी सरकार बनाई, हम अंग्रेज के बहुत आभारी हैं, कि उन्होंने भारतियों लोगों को विज्ञान सिखाया, हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं, कि उन्होंने भारतियों नागरिकों को विज्ञान और तकनीकी का अंतर समझाया, हम अंग्रेजों के बहुत आभारी हैं, कि उन्होंने अंग्रेजी सबी समाचार पत्रों में संपाद्गिय टिपपणी भी छपी। और ज्यादतर समाचार पत्रों के समपाद्गिय में ये लिखा गया, कि हमारे देश के एक पूर्व प्रधान मंतरी विंस्टन चर्चिल ने सन 1945 में भारत के बारे में ये कह दिया था कि ये देश आजाद होने लायक देश नहीं है और भारत के प्रधान मंतरी डॉक्टर बनमोहन सिंग ने कल लंदन में व्याख्यान देकर ये सिद्ध कर दिया कि भारत आजादी के इतने साल के बाद भी अभी मानसिक रूप से गुलाम है जिस देश का प्रधान मंतरी अभी भी अंग्रेजों के गुरगान करता हो उस देश की प्रधा की मानसिक गुलामी की स्थती क्या होगी इसका अंदाजा हम लगा सकते हैं वगेरा वगेरा खूब लंबी संपाद की टिप्पणी उस पे की गई मेरे कुछ दोस्तों ने वो संपाद की टिप्पणियां अलग-लग अख़वारों से काट कर भेज दिया उसके बाद मैंने डॉक्टर मनमोहन सिंग के लिए एक पत्र लिखा जो लगबग 200 पेज का ही वो पत्र नहीं एक किताब हो गई और मैंने उनसे कहा कि हमें बड़ी शर्म आती है कि आप भारत के प्रधान मंत्री हैं जो भारत के बारे में कुछ भी नहीं जानते हमें शर्म आती है कि आप भारत के ऐसे प्रधान मंत्री हैं जिनोंने भारती अताका कुछ समझने की भी जीवन में कोशिश नहीं की है भारत अंग्रेजों के पहले कैसा था भारत की सिक्षा अंग्रेजों के पहले कैसी थी भारत की तक्मीकी और विग्यान अंग्रेजों के पहले कैसा था हमारा भारत अंग्रेजों के पहले उद्योग और व्यापार में किस इस्थान पर दुनिया में टिका हुआ था ये सब बातें अगर आप दस्तावेजों के आधार पर जरा समझें और जानें तो बहुत अच्छा होगा आप अगली बार ऐसा गुलामी का वक्त भी देने से बचेंगे आपको सुनकर हैरानी होगी कि मैंने ये जो पत्र लिखा ये पत्र मनमहन सिंग के कारियाले में पहुँचा और एक लाइन का उत्तर आया कि आपका पत्र मिला और हम उसको कारिवाही के लिए भेज रहे हैं अब कहां भेज रहे हैं कारिवाही के लिए मैंने तो लिखा था हमारे देश के प्रधान मंत्री को और उसमें पत्र तो एक ही पन्ने का था बाकी 249 पन्ने के तो दस्तावेज जो ये सिंद्ध करने के लिए मैंने उनके पास भेजे कि आप पहले इन दस्तावेजों को पढ़ें और देखें कि अंग्रेजों के आने के पहले का भारत कैसा था सिक्षा व्यवस्था के इस्तर पर तकनीक और विज्ञान के इस्तर पर उद्योग और व्यापार के इस्तर पर हर इस्तर पर चिकित्सा व्यवस्था के इस्तर पर जहां तक भी संभव हो मैंने उसमें जानकरी दी उसमें से एक हिस्से की छोटी जानकरी मैं आपसे भी शेयर करना चाहता हूँ कि भारत की सिख्षा व्यवस्था कैसी थी और जिस समय हमारी सिख्षा व्यवस्था ऐसी थी उस समय यूरोप की सिख्षा व्यवस्था कैसी थी बारत की सिक्षा व्यवस्था के बारे में सबसे ज़्यादा काम जिनों ने किया है वो कुछ अंग्रेज ही एक अंग्रेज अधिकारी भारत में आया जो लगवग 40 साल यहां रहा उसका नाम था विलियम एडम विलियम एडम बहुत उच्छी स्तरका अधिकारी था अंग्रेजों की जो संसत का एक हिस्सा है House of Lords उसमें बहुत दिनों तक वो संसत था और भारत में उसको बहुत उच्छी स्तरका अधिकारी बना कर भेजा गया था उसकी हैसियत इतनी बड़ी थी कि वो भारत में आकर अगर गवर्नर को या वाइसराई को कोई सुझाओ दे दे तो वाइसराई उसको कानून बनाने के लिए मजबूर होता था विलियम एडम इस स्तरका अधिकारी था उस विलियम एडम के नीचे काम करने वाले कुछ अधिकारी थे जिन में से एक था मैकॉले, टीवी मैकॉले मैकॉले की तो आपने बार बार चर्चा सुनी है, बार बार नाम भी सुना है लेकिन विलियम एडम के बारे में शायद आप में से कम लोग जानते होंगे क्योंकि ये मैकॉले का बॉस था मैकॉले भारत में सिक्षा व्यवस्था के बारे में जितना भी अभ्यास करता था वो अपने immediate बॉस विलियम एडम को भेशता था तो विलियम एडम ने भारत की सिक्षा व्यवस्था पर एक रिपोर्ट तैयार की और वो रिपोर्ट लगबग 1700 कुछ पन्ने की है 1780 पन्ने है उस रिपोर्ट में वो रिपोर्ट संसद में पेश की गई संसद माने अंग्रेजों की संसद में House of Commons में पेश की गई और इस रिपोर्ट की आधार पर अंग्रेजों को पता चला कि भारत की सिख्षा व्यवस्था कैसी है विलियम एडम की रिपोर्ट में से कुछ तक्ति में आपको देता हूँ जो इस समय अंग्रेजी संसत के रिकॉर्ड्स पर हैं आप जानते हैं कि हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स में जो भी ब बकॉमेंट्स को प्रकाश्चित करती रहती है तो भारत की सिख्षा व्यवस्था पर विलियम एडम की रिपोर्ट जिसमें जगे जगे पर मैंकॉले की बीगई टिपब्णी मैं पहले मैंकॉले की एक छोटी सी लाइन आपको सुना देता हूं मैंकॉले और मिलियम एडम भ British Parliament के House of Commons में खड़ा होके भाशन दे रहा है और कह रहा है कि मैंने भारत का उत्तर दक्षन पूरा पश्चिम पूरा इलाका घूम लिया है। सब्ति क्या कह रहा है वो कह रहा है कि संपूर भारत को उत्तर दक्षन पूरा पश्चिम में घूम लेने के बाद उसने अंग्रेजी का एक मुहावरा इस्तेमाल किया है। गाओं के किसी कोने में किसी इस्तान पर बैठा हुआ कोई ऐसा व्यक्ति ना मिला जो किसी पर पराश्रित हो। आज तक मैंने किसी ऐसे व्यक्ति को भारत में नहीं पाया जो अपना जीवन चलाने के लिए दूसरों के आगे हाथ फैलाता हो। और ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है अठारे सो पहतीस में वो बोल रहा है। आज से लगबग आप कल्पना करें तो 170 साल पहले बोल रहा है। तो 170 साल पहले इस देश में कोई भिकारी नहीं था जरा ध्यान से सुनिया इस बाद। कोई भिकारी नहीं, कोई बेरोजगार नहीं। फिर वो कहता है, विलियम्, सavile ठीवी में कॉले, कि मैंने दुनिया के बहुत शहर देखे हैं। पेरिस देखा है, बर्लिन देखा है, हेंबर्ग देखा है, मॉस्को देखा है, फ्रेंक्फर्ट देखा है, शिकागो देखा है, नुई यॉर्क देखा है, लंदन तो अपना है ही बारवार देखा है, लेकिन इन सभी शहरों की कुल संपत्ती भारत के एक शहर से भी बहुत कम तो इसको पूछा गया प्रशन कि वोताओ वो कौन सा शहर है तो कहता भारत का एक शहर सूरत और यूरोप के सारे शहर एक बाजू में तो भी सूरत इन सभी पे भारी पढ़ता है इतनी संपत्ति इतना धन मैंने उस शहर में देखा है और वो कहता है कि इतना धन और संपत्ती जिस समाच के पास हो, उस समाच को गुलाम बनाना एकदम मुश्किल है। वो ये कहता है, मैं ये तो नहीं कहता कि असंभव है, लेकिन मुश्किल बहुत है। फिर वो कहता है कि मैं एक सुझाओ देना चाहता हूँ ब्रिटिश गवर्मेंट को, सरकार को, कि अगर भारत को गुलाम बनाना हो, तो इनका बैवव, इनका धन, इनकी संपत्ती को खतम करो। तो फिर ब्रिटिश पार्लिमेंट के सांसद उसको पूछ रहे हैं कि भारत का धन, भारत का बैवव और भारत की संपत्ती को खतम करने के लिए तुमारे पास क्या योजना है, तो कहता है भारत की सिक्षा व्यवस्था को खतम करो। वो कहता है कि भारत में जितना भी धन है, संपत्ती है, बैवव है, ये भारत की सिक्षा व्यवस्था के कारण है। तो कोई सांसर पूच लेता है कि अच्छा बताओ भारत की सिक्षा विवस्था कैसी है, तो वह कहता है कि भारत की सिक्षा विवस्था में सबसे पहला सथ ये है, कि यहां निरक्षरता नहीं है, माने literacy complete तो उसको पूछा गया क्या संपूर भारत में एक जैसा है तो कहता दक्षिन भारत में literacy 100% है दक्षिन भारत का माने करनाटेक, आमिर प्रदेश, तमिलनाडू, केरन तो कहता दक्षिन में 100% है पश्चिन भारत में 98% है 98% है उत्तर भारत में लगबग 82% के आसपास है मद्ध भारत और बचे हुए भारत में लगबग 87% के आसपास है तो मैं कह सकता हूँ कि लगबग भारत साक्षर है उसी समय एक दूसरा सांसत खड़ा होके पूछता है कि अच्छा आप ये बता सकते हैं कि इंग्लेंड की इस्थिती क्या है तो उनका ये मैं तो नहीं बसा सकता है एजुकेशन मिनिस्टर बेठे हैं वो बता है तो एजुकेशन मिनिस्टर खड़े होके बोलते हैं कि जब भारत की साक्षरता लगबग 100% है उस समय इंग्लेंड माने तीन राज्यों का समूँ अभी जिसको आज कल बृतेन कहा जाने लगा है स्कॉटलेंड, आइरलेंड और न्यू साउथ मेल्स मिलाके तो वो कहते हैं कि ये जो तीन राज्यों का समूँ है जिसको बृतेन कहा जाता है इसमें कुल साक्षरता सत्रे प्रतिशत भी नहीं है सत्रे प्रतिशत भी नहीं है सत्रे प्रतिशत माने 17,1,7 तो फिर पूछ रहे हैं कि भई कारण क्या है इसका भारत में इतनी साक्षरता और हमारे यां कुछ भी नहीं तो वो कह रहा है टीवी में कॉले कि इस समय भारत में साथ लाख बत्तीस हजार रवेन्यू विलेजिस हैं राजस्वाले गाओं तो नोन रवेन्यू वाले उसमें का वो मुझे नहीं मालू है वो किया साथ लाख बत्तीस हजार राजस्व गाओं हैं और ऐसा एक भी राजस्व गाओं नहीं है जहां पर इसकूल की व्यवस्था न उसने गुर्कुल को स्कूल में ट्रांसलेट किया है बाद में वो कहता है कि शायद मेरे पास कोई शब्द नहीं है जो गुर्कुल के बराबर हो तो मैं स्कूल कहता हूँ तो हम ऐसा मान लें कि मैकॉले बोल रहा है दो फरवरी 1835 को हाउस अफ कॉमन्स में कि भारत के 7,32,000 गाओं में कोई बी ऐसा गाओं नहीं है जहां पर गुर्कुल ना हो इसका अर्थ क्या है? हर गाओं में एक गुर्कुल है फिर उसको पूछा गया इस गुर्कुल में क्या होता है? तो उनने पढ़ते हैं? तो कितने विद्यारती है? तो इसने का सबसे बड़ा गुर्कुल मैंने देखा है वो बीस हजार विद्धियार्थियों का है और जो सबसे छोटा गुर्कुल मैंने देखा है वो दोसो विद्धियार्थियों का है माने जो गुर्कुलों के बड़े होने का अंदाजा हम लगाना चाहें तो दोसो विद्यारतियों से लेकर बीस हजार विद्यारतियों तक के गुर्कुल इस देश में चलते हैं 1835 के आसपास फिर वो पूँछ रहे हैं कि ये जो 20 हजार विद्यारतियों का गुर्कुल है इसकी व्यवस्था कैसे होती है ये तो बहुत बड़े विद्यार्थियों का समू है, कैसे पढ़ाते हैं, व्यवस्था कैसे होता है, तो वो कहता है कि भारत के इन सभी गुरकुलों में मॉनिटोरियल एजुकेशन होती है, मॉनिटोरियल एजुकेशन का मतलब हम सब समझते हैं, कि आचारी ने किसी विद्य वर्ग को तयार किया, मान लीजे उसमें पचास विद्यार्थि, अब वो पचासों विद्यार्थि अपने से नीचे वालों को पढ़ाएंगे, और वो पचास विद्यार्थियों ने जिनको पढ़ाया, वो उनसे अपने नीचे वालों को पढ़ाएंगे, तो वो कहते हैं कि एक आचार अगर है और उसके साथ 50-60 विद्धियारतियों का समू है जिनको वो नियमित रूप से पढ़ाते हैं तो वो 20,000 विद्धियारतियों का गुर्कुल आराम से समालते हैं और उसने परिभाशा दिया है कि जो आचार बीस हजार विद्धियारतियों उसको कुल्पती कहा जाता है फिर उसको पूछा गया है कि ये जो गुर्कुल चलते हैं इनमें विद्धियारतियों वो किस वर्ग के हैं तो वो कहता है कि भारत के नागरिक चार वर्णों की बात करते हैं ब्रामण, छत्रिय, वैश और शुद्र तो वो कहता है कि ये सभी विद्धियारती इन समूहों में से आते हैं तो एक अंग्रेज उसको पूछ रहा है कि हमने तो कभी सुना था कि भारत में ज़्यादा सिक्षा ब्रामणों के लिए है वो कहता है नहीं, दस्तावेज बताते हैं कि ब्राह créd के लिए सिक्षा है 어젯 के लिए भी है च्छत्य यह और शुध्रों के लिए भी है तो फिर उसको पूच रहा है कि क्या तुम परसेंटेज में भी शुध्र कितने हैं नंदू कि ब्राइं के यह ब्राइड QU ब्राइड लिए B लुक ब्राइड Modern के जितने गुरकुल हैं उनमें सबसे ज़्यादा संख्या छत्रियों की है और बाकी जो तीन है ब्रामण वैश्य और शूद्र ये लगभग बराबर हैं और मत्य भारत में लगभग सब बराबर हैं तो कुछ लोग चौंक जाते हैं वो ये कहते हैं ये कैसे संभव हैं कि शू पुद्रों की ही नहीं दक्षिन भारत के गुरकुलों में महिलाओं की संख्या लड़कियों की संख्या भी सबसे जाना है तो वो एक उत्तर दे रहा है प्रश्न का जिसमें वो बोल रहा है कि दक्षिन भारत के गुरकुलों में लगभग 58 प्रतिशत लड़कियां हैं और 42 प्रतिशत लड़के हैं तो फिर उसको पूछा गया ये कैसे संभव हो रहा है भारत में तो कहता है कि इस स्वाभा भी खै क्योंकि दक्षण भारत में महिलाओं की संख्या लड़कियों की संख्या लड़कों से जादा है और वो कहरा वैसे तो भारत में सभी जगे लड़कियों की संख्या लड़कों से जादा है और आप जानते हैं कि 1881 में अंग्रेजों ने जब पहला सेंसस कराया पहला जन संख्या सर्वेक्षन कराया तो उसमें भी रेशियो यही निकलता है महिलाएं लगबग 53 प्रतिशत है और 47 प्रतिशत पुरुश है तो वो कहरा है कि घुरकुलों में लड़कियां बहुत ज़्यादा पढ़ती है फिर वो पूछ रहा है कि इन लड़कियों को पढ़ाने के लिए जो अध्यापक हैं तो वो कहता है कि वो सम महिलाएं ही हैं, लड़कों को पढ़ाने के लिए पुरुश हैं, लड़कियों को पढ़ाने के लिए महिलाएं हैं, तो फिर उससे पूछा जा रहा है कि ये जो अध्यापक पढ़ाते हैं, इनके लिए कोई ट्रेनिंग सेंटर हैं क्या, तो हो कह रहा है कि सभी गुरुकुलों के साथ उच अद्धियन केंदर जुड़े हुए हैं जहांपर इन अध्यापकों को तयार किया जाता है और तयार होने के बाद वो गुरुकुलों में पढ़ाने का काम शुरू कर देते हैं हर गुरकुल के साथ एको चद्धिन केंद्र है, फिर उसके साथ पूछा जा रहा है कि अच्छा ये बताओ, भारत के इन स्कूलों में, माफ करो गुरकुलों में, क्या विशे पढ़ाये जाते हैं, तो वो गिना रहा है कि 18 विशे पढ़ाये जाते हैं, 18 विशे पढ़ाये ज लिएक आता है तो वह कहता वैदिक घणित पढ़ाया जाता है तो फिर अंग्रेज पूछ रहे हैं के हमारे यहां एक वार्शील मेथमेटिक्स है तो उननका भारत वाले उसको पढ़ते नहीं है और उसमें उनकी ज्यादा रूची भी नहीं है वो वैदिक मेथमेटिक्स में ज़्यादा रूची लेते हैं फिर दूसरा कौन सा विशय है जो सबसे ज़्यादा पढ़ाया जाता है गनित के बाद तो कहता है दूसरा सबसे ज़्यादा बड़ा विशय है खगोल शास्त इसको सब भारतवासी पढ़ते हैं फिर तीसरा कौन सा विशय है तो वो कहता है मैट अठारे तरह के कारीगर होते हैं, कोई लोहे का काम करने वाला, कोई लकडी का काम करने वाला, कोई बांस का काम करने वाला, कोई मिट्टी का काम करने वाला, तो वो कहते हैं कि सबी गुरुकुलों में ये कारीगरी पढ़ा ही जाती है 18 विशे उसमें अलग है फिर वो पूछ रहा है कि इसके आगे के विशे बताओ तो कहते हैं वो कि एस्ट्रोफिजिक्स पढ़ाते है एस्ट्रोफिजिक्स समझते हैं मौडर्न साइंस का विशे है और बारत में 1835 में सबी गुरुकुलों में ये पढ़ाया जाता है एस्ट्रोफिजिक्स फिर और क्या पढ़ाते हैं तो कहते हैं रसाइन शास्त्र पढ़ाते हैं रसाइन शास्त्र के साथ और क्या पढ़ाते हैं तो कहता है चिकित्सा शास्त्र पढ़ाते हैं चिकित्सा शास्त्र में क्या विशे हैं तो वो कहता है और शलिकिरिया दूसरा है मनि सरजरी है और मेडिसिन है और ऐसे ऐसे करके वो अठारे विशे को गिनाता है तो फिर वो पूछते हैं कि कैसे संबल है कि भारत के विद्यारती ये 18 विशे पढ़ लेते हैं तो वो बताता है कि भारत के विद्यारतियों को गुर्कुल में जब प्रवेश मिलता है तो वो सामा निरूप से 5 वर्ष के होते हैं और जब वो गुर्कुल से पढ़कर निकलते हैं तो उनकी उम्र 21 और 22 वर्ष की होती है लगबग उनको इतना समय मिलता है पंद्रे साल का जितने में वो सब पढ़ लेते हैं तो फिर उनको पूछा गया कि ये विश़क कैसे पढ़ाय जाते हैं रोज पढ़ाय जाते हैं तो उसने का नहीं नहीं रोज नहीं पढ़ाये जाते हैं, एक एक करके पढ़ाये जाते हैं, एक विशे लिया और उसको पूरे एक साल पढ़ाया, या आठ महीने पढ़ाया, या नौ महीने पढ़ाया, जब वो पूरा हो गया तब उसको छोड़ा, फिर दूसरा विशे लिया फिर फीसरा विशे लिया ऐसे करके 15-16 साल में सब विशे पढ़ाये जाते हैं फिर वो पूछ रहा है परिक्षा कैसे होती है तो उनका भारत में परिक्षा होती नहीं है परिक्षा नहीं होती है तो कैसे पता चलता है वो पूछ रहे हैं बहुत सारे MPs के Evaluation का तरीका क्या है तो उनने कहा कि यहां के जो आचारे और सिक्षक होते हैं वो विद्यारतियों को जब एक विशे पूरा पढ़ा देते हैं तो उसी के आधार पर उनके कौशल को जानने के लिए हुनर को परकने के लिए कुछ काम उनको दे दिये जाते हैं वो काम कितनी कुशलता से करते हैं इसके आधार पर तै होता है यह नहीं है कि क्लासरूम में बैठकर तीन घंटे का कोई question paper solve कर रहे हैं क्लासरूम में रट लिया है और answer sheet पर vomiting कर रहे है ऐसा नहीं है भारत में उसने मजाक में कहा है लेकिन यह गंभीर है समझने के लिए तो उसको पूछा के आए कि अच्छा आप जरा बताओ कि हमारी इंग्लेंड की स्थिपी क्या है अगर ऐसी सिख्षा भारत में है तो इंग्लेंड में और जो स्कूल है उनमें गनित पढ़ाना तो किसी को नहीं आता है वो एक ही विशे पढ़ाते है और वो है बाइबल और कुछ पढ़ाने को इनको नहीं है मुझे थोड़ा इंट्रेस आया विलियम एडम की रिपोर्ट पढ़ने के बाद तो मैंने इंग्लेंड के पिछले 400 साल के इतिहास के दस्तावेज इकठे किये तो पता चला कि इंग्लेंड में सोलवी शताबदी तक तो कोई भी स्कूल नहीं था आप जिरा ध्यान से सुनना इन बात हो सोलवी शताबदी तक तो कोई स्कूल नहीं था इस्ट इंडिया कंपनी जब भारत आई है तब उनके यहाँ एक स्कूल खुला था चर्च के पिछवाडे में गैरेज में गैरेज समस्ते हैं जहां गाड़ियां खड़ी के जाते हैं एक गैरेज हुआ करता था जो मुश्किल से 15-20 फिट लंबा 15-20 फिट चौड़ा लंदन के एक चर्च में ये लंदन में आप कभी जाएं तो उनका जो स्कूर है जहां पर उनकी पार्लेमेंट है उसके बगल में वो चर्च आजबी है तो उसकी पीछे के हिस्से में चोटे से में इस्कूल खुला था जो उनको पढ़ाता था बाइबल तो बाइबल पढ़ने वाले स्कूल उनके इहां शुरू हुए उसके पहले तो कोई स्कूल ही नहीं था तो इंग्लेंड और यूरोप के इतिहास क्या बताते हैं सिक्षा के बारे में तो आप जिरा सोचो और सुनो यूरोप का जो सबसे बड़ा इतिहासकार सबसे बड़ा दार्शनिक सबसे बड़ा फिलोसफर सबसे बड़ा सब कुछ जो यूरोप में भगवान के अगला अवतार माना जाता है उसका नाम है प्लैटो प्लैटो सबसे महान वो ये कहते हैं ये तो ईश्वर का ही अंच है माने ईसा मसी के बाद यूरोप में अगर किसी की इज़त है तो वो प्लैटो की है प्लैटो के बारे में यूरोप के सारे के सारे अर्थशास्त्री सारे के सारे दूसरे शास्त्री चाहे वो फिजिक्स वाले हों कैमिस्ट्री के हों Botany के हो, Geology के हो, Engineering के हो, Medical के हो, सब मानते हैं The whole of the European civilization is a footnote of Plato मतलब यूरोप की पूरी सब्विता जो है न प्लेटो के footnote जैसी है माने प्लेटो ने जितना कुछ लिख दिया है वो किसी पुस्तक के footnote में अगर है तो उतनी ही पूरी यूरोप की सब्विता है मतलब यूरोप की सब्विता का जनत प्लेटो ही है प्लेटो ने अपनी जिन्दगी में कई महत्वपूर पुस्तकें लिखी है उन में से दो का जिक्र करता हूँ एक पुस्तक उसकी जो दुनिया में सबसे ज़्यादा चर्चित हुई है The Republic गनतंत्र और दूसरी पुस्तक जो बहुत चर्चित है पूरी दुनिया में LAWS LAWS ये दो किताबें प्लेटो की सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी पढ़ाई जाती है बहुत चर्चा होती है The Republic में प्लेटो लिखता है कि सिक्षा की जरूरत सभी को नहीं होती सिक्षा की जरूरत सभी को नहीं होती समाज का जो प्रभू वर्ग है प्रभू वर्ग से मतलब सरकार चलाने वाला वर्ग राजा और राजा के नजदी इनी को सिक्षित होना चाहिए बाकी को सिक्षित होने की जरूरत ही नहीं होती क्यों तो वो कहता है कि राजा और राजा के नजदीक का जो वर्ग है उसको आदेश देना है बाकी को तो सब उस आदेश का पालन करना है तो जो आदेश के पालन करता है उनको सिक्षित होने की क्या जरूरत है शिक्षा की जरूरत तो सिर्फ राजा को है और राजा के नजदी की लोगों को है ये जो प्लेटो ने कहा प्लेटो के बाद जो दूसरा उसका ग्रेट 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 सिलोसफर या उसका ग्रेट ग्रेट स्टुडेंट अरिस्टाटल अरिस्टोटल कहता है कि मेरा जो गुरू बोल गया है उसी पर मैं सहमत हूँ सिक्षा की जरूरत सभी को नहीं होती समाज का जो प्रभू वर्ग है माने जो संचालन करता है राजिका, उसके राजा, मंत्री, मंत्रियों के नगदी की अधिकारी बस इनको पढ़ाई होनी चाहिए बाकी किसी को नहीं अरिस्टॉटल के बाद जितने भी फिलोसफर आये हैं और लेटेस्ट, रूसो, देकारते, लेविनिज, ये सब अपनी अपनी कितावों में लिख रहे हैं सिक्षा की जरूरत किसी को नहीं होती अगर जरूरत है तो थोड़ा राजा को है माने यूरोप में प्लेटो के समय से चली हुई विचारधारा आज अठारवी शतावदी के सभी दारशनिकों तक सतत चली आई है सिक्षा सब के लिए नहीं है सिर्फ राजा के लिए और प्रजा के लिए प्रजा को जरूरत नहीं है सिक्षा की राजा के नजदी की लोगों को जरूरत है तो फिर ये सिक्षा कैसे पूर्ती की जाए तो प्लेटो लिखता है रिपब्लिक पुस्तक में ही कि राजा को अगर अगर अपने बच्चों को सिक्षा दिलवानी है या खुद को सिक्षा लेनी है या उसके मंत्रियों को सिक्षा दिलवानी है तो इसके लिए स्कूल नहीं चाहिए कोई सिक्षक को पकड़ लाईए राजा को महल में आके पढ़ा देगा कोई सिक्षक को पकड़ लाइए राजा के बच्चों को उसके घर में पढ़ा देगा कोई सिक्षक को पकड़ लाइए मंत्रियों को वहां पढ़ा देगा इस्कूल की क्या जरूरत है तो फिर प्लैटो को कई बार पूछे जाने वाले प्रशनों में से एक है कि स्कूल क्यों नहीं चाहिए तो वो कहता ये फाल्तू का खर्चा है वो ये कहता स्कूल बनाने से अच्छा है एक बनाओ ऐसा इस्थान जहां पर मनोरंजन हो सके स्कूल की क्या जरूरत है घर में आके कोई पढ़ा देगा क्या जरूरत है स्कूल की तो इसलिए इंग्लेंड में, इंग्लेंड के पड़ोसी, फ्रांस में, जर्मनी में, स्वीडन में, सुर्जरलेंड में, सोलवी, सत्रवी शताफदी तक एक भी स्कूल नहीं खोला गया बात में क्या हुआ, क्रिशियनिटी का असर जैसे जैसे बढ़ा यूरोप में, आप जानते हैं कि क्रिशियनिटी यूरोप में दो हजार साल पहले ही आई है, उसके पहले यूरोप क्रिशियन नहीं था, यूरोप की छोटी छोटी जातियां, जंजातियां होती थी जो एक हज से जादा हैं समू हैं चोटे-चोटे वो अपना अपना धर्म और संस्कृती माना करते थे उनके यहां इसायत क्या होती है मालूम में दोहजार साल से इसायत आये तो जब इसायत का बहुत प्रचार हुआ और समाज और इसायत के बीच में संघर्श हुआ तब उन्होंने सिर्फ बाइबल पढ़ाई जाती है और कुछ नहीं पढ़ाई जाती है और बाइबल भी पढ़ाई जाती है तो संडे को पढ़ाई जाती है बस मंडे से सेटर्डे छुट्ती रहती है और उन्हीं स्कूलों को इंगलेंड के दस्तावेज़ों में संडे स्कूल कहा जाता है और ये स्कूल शुरू हुए है और आज तक चल रहे हैं आप यूरोप में कहीं भी जाएए, संडे स्कूल सापको मिलेंगे जहां पर आप बाइबल पढ़ सकते हैं बाइबल में निव टेस्टामेंट पढ़ाते हैं, ओल टेस्टामेंट पढ़ाते हैं दोई चीज़ें पढ़ाते हैं इसके लावा कुछ नहीं गनित क्या होता है, फिजिक्स क्या होती है, केमिस्ट्री क्या होती है, मेटलर्जी क्या होती है सरजरी क्या होती है, मेडिसिन साइंस, ये कुछ उनको अठारवी शतापदी तक मालूम नहीं है ऐसा गरीब देश है इंग्लेट और उनकी ऐसी सिक्षा व्यवस्ता है जो उनका पहला स्कूल खुला है जिसमें मुश्किल से 200 स्क्वेर फिट की जगे है उसमें उन्होंने पहली ही बार में 200 विद्यार्थी ले लिए अब 200 स्क्वेर फिट में 200 विद्यार्थी कैसे बैठते होंगे कल्पना कर लो आप कितना इस्पेस होगा उनके पास एक शब्स इस्तेमाल होता है अंग्रेजों के यहां ब्रीधिंग इस्पेस ब्रीधिंग इस्पेस भी नहीं है वो कह रहा है मैकॉले कि हमारे तो ब्रीधिंग इस्पेस भी नहीं है माने हर विद्यार्थी को घिच पिच में बैठना पड़ता है जगे नहीं है उनके पास लेकिन भारत के एक एक गुर्कुल तो पाँच पाँच हेक्टेर में बने हुए है एक हेक्टेर में लगबग पाँच एकड़ होते हैं पचीस एकड़ में बुर्कुल बने हुए और वो कह रहा है कि भारत के बहुत सारे गुर्कुल रेजिदेंशियल है जहां पर विद्यार्थियों को रहने और खाने की व्यवस्ता है और कुछ गुर्कुल ऐसे हैं जो डे स्कूल की तरह से चलते हैं विद्यार्थी सुबह आते हैं शाम को पढ़के अपने घर वातस जाते हैं फिर वो उसको पूछा जाता है कि भारत के विद्यार्थियों को ये सारी की सारी जो सिक्षा दी जाती है इसका कोई वर्गी करन है, क्लैसिफिकेशन है तो वो बहुत सुंदर उत्तर दे रहा है जो हमें इसके रिसर्च आज जरूरी है करना वो ये कह रहा है कि भारत के विद्यार्थियों को दो चीज़ें पढ़ाई जा रहे हैं एक तो सिक्षा है, दूसरी विद्या है सिक्षा क्या है मुझे समझ में नहीं आता लेकिन ये हर गुरुकुल में मुझे सुनाई देता है हमको समझना चाहिए कि सिक्षा और विद्या ये दो अलग चीज़ें होती है आज के समय में हमने इन दोनों का खिचड़ी बना दिया है और ऐसा खिचड़ी बना दिया है कि उसमें से चावल और मूं की दाल को बीन पाना ही बड़ा मुझे हो गया नाम सब है विद्या ले और काम कर रहे हैं सिक्षा ले का है कि नहीं कोई भी विद्या ले लो एक, दो, तीन, नाम विद्या ले, विद्या ले, महा विद्या ले, ये विद्या ले, काम सब सिक्षा लेका कर, नाम विद्या लेका हुआ है, ऐसा घाल मेल कर दिया है, शायद ये महकॉले का असर है, क्योंकि महकॉले को सिक्षा और विद्या में अंतर नहीं मालूम था, हमे जाने वाली, अपने जीवन को उचा उठाने वाली, आत्मा का परमात्मा से मेल कराने वाली, मनश शरीर छूटने के बाद हमारी आत्मा परमात्मा से मिल जाए, इन सब बातों को सिखाने वाली, धर्म क्या है, अधर्म क्या है, न्याय क्या है, अन्याय क्या है, श्रेय क्या है छोडने वाला क्या है रग्रहन करने लाए क्या है ये सब ग्यान देने वाली या विवेज देने वाली ये तो हैं विद्ध्या है और बाकी हमने mathematics पढ़ लिया, हमने chemistry पढ़ लिया, हमने ये physics पढ़ लिया, हमने ये commerce सीख लिया, हमने ये है सब सिक्षा तो कह रहा है कि भारत के सभी गुरकुलों में विद्या है और सिक्षा है लेकिन वो उसको इतना समझ में आ गया है कि ये जो विद्या है, वो सिक्षा से उंची है इसलिए भारत में गुरकुल में जाने वाला सभी अपने को विद्यार्थी कहता है, सिक्षार्थी कोई नहीं कहता अपने क्योंकि मूल जो वो सीखने आया है वो कुछ और सीखने आया खाली गणिश सीखने नहीं आया या खाली कॉमर्स सीखने नहीं आया या खाली मेटलर्जी सीखने नहीं आया विद्या सीखने आया इसलिए विद्यारती कहलाना वो पसंद करता है अपने आपको और वो कहता है कि जितनी उची कलपना भारत में है विद्या और सिख्षा की हम तो उसके दूर दूर कहीं नजदीक तक नहीं है फिर उसको पूछा जाता है कि अच्छा ये बताओ कि भारत में higher studies center है क्या तो कहता है हाँ हैं कितने हैं तो संख्या जिना रहा है 15,800 कुछ उनकी जो परिभाशा है ना उस परिभाशा में विश्व विद्याले higher studies center हमने तो कुछ दो चार नाम सुने हैं एक नालंदा का हुआ करता था एक तक्षिशिला का हुआ करता था लेकिन 1835 में मैकॉले बोल रहा है अपने पार्लिमेंट में कि 15,800 कुछ विद्याले विश्व विद्याले हैं और वो ये कह रहा है कि ये जितने भी विश्व विद्याले हैं ये किसी एक विश्व के निपुण हैं कोई एक विश्व जैसे वो नाम लिखके बता रहा है मेरे पास ये सब नाम है 15,800 और उसकी सीदी है अगर LCD प्रोजेक्टर हो तो मैं आपको दिखा सकता था लैप टॉप मेरे पास अभी है उसमें सब फीड किया हुआ है एक विद्याले है माफ करिए विश्व विद्याले है अमरावती किस कि बात के लिए वो मेटलर जी के लिए मश rozumर और विष्व विद्याले धातु विञ्यानियों से बरा हुआ है और धातु विज्यान कई तरह का है जैसे कच्छे लोहे से फॉलाथ بنाना जैसे जमीन में नहीं testimony नोहा तावा पीतल पीतल सब्सым और सोना यह जो दूसरी बेश्कीमती भातुएं निकलती हैं इनका extraction कैसे किया जाए ये सिखाने वाला मने आज जो हमारे IIT में सिखाए जाता ना मेटलर्जी में वही वहाँ उस समय उनिवर्सिटीज में सिखाए जाए फिर वो कह रहा है एक विश्व विद्याले में गया था कांगड़ा विश्व विद्याले कांगड़ा मने हिमाचन तो वो किस के लिए मशूर है तो कह रहा है ये सरजरी के लिए मशूर है तो उसको पूछा जा रहा है कि किस तरह की सरजरी होती है तो कहता है जी हम सोच नहीं सकते वैसी सरजरी होती है और उसको उसने शब्द दिया है जिसको आज के एक्विवेलेंट अगर मैं कहूं तो राइनोप्लास्टी राइनोप्लास्टी सरजरी का लेटेस्ट साइंस है 21 वी शतावती का जिसमें आपके शरीर के किसी अंग के चमड़े को निकाल कर किसी दूसरे अंगों पर लगा दिया जाए और ये 1835 में वो बोल रहा है कि कांगड़ा विश्व विद्याले में तो ये सब सिखाया जाता है और सब सीखते हैं राइनोप्लास्टी तो वो कहता है मैंने मेरी आँखों से एक ऑपरेशन देखा है जिसमें पैर किये नीचे के हिस्ते से माने घुटने से नीचे के हिस्ते से चमड़ी निकाल कर नाक पर लगाई गई और वो कहता है 21 दिन में वो पूरा ठीक हो गया है पता ही नहीं चलता है कि इसका कोई ऑपर ग्राफ्टिंग जिसको कहते है इसकिन ग्राफ्टिंग और यह 1835 में भारत में होता है कांगड़ा विश्व विद्याले का उसमें लंबा डिस्क्रिप्शन किया है कि मैंने ऐसा देखा मैंने वैसा देखा फिर इसी तरह एक अंग्रेग अधिकारी है वो खड़ा होके चिल लड़ा था हैदर अली ने मुझे परास्त कर दिया था मेरी नाक काट दी थी मैं कटी हुई नाक लेके वहां से भागा था और बेलगाम नाम का भारत में कोई एक गाउं है वहां के एक वैद में मेरी नाक का ऑपरेशन किया था और जोड़ दिया था और अभी वो नाक मेरी यह ऐसी है, वो खड़े ओके बोल रहा है, तो उसको सब सांसत पूछ रहे हैं कि अच्छा, तुम्हारी नाख ही काटी थी, सिर क्यों नहीं काता, क्योंकि तुम तो परास्त हो गए थे, तो तुम्हारा सिर क्यों नहीं कात दिया, तो ओक ता भारत के राजा बड़े दयालू ह उनके मन में बड़ी दया है दुश्मन को भी पूरा मारते नहीं है वंग भंग करके छोड़ देते हैं और भारत में नाक कटना ही बहुत बड़ी बदनामी की बात है हमारे यहां ऐसा कुछ तो यह करनल कूट के जो कहे हुए और मैकॉले के कहे हुए इन दस्तावेजों से अंदाजा लगता है कि सरजरी कोई बहुत मूचे इस तरकी थी फिर इन सरजरी को करने वाले जो आचारे होते थे उन आचारेओं के उपकरण कैसे हैं उसका वो डिस्क्रिप्शन कर रहा है और आपको सुनकर आचारे होगा कि सामन ये रूप से सरजरी का एक आचारे आचारे माने आज का MS Master of Surgery उस जमाने का आचारे तो वो कहते हैं कि सामन ये रूप से एक आचारे के पास कम से कम पाँच सो इंस्ट्रूमेंट्स तो होते ही हैं वो कहता बीसियों तरह की तो उनके पास क्लिप्स है ये जो दो वाली होते ही न पकड़ गए बीसियों तरह की और सभी उच्छ स्थर के लोहे से बनी हुई जिन में कभी जंग नहीं लगता फिर वो कहता भारत वासी बिना जंग का लोहा बनाना तो दस्वी शताबदी से जानते हैं हमने उनसे ही सीखा है हमको लोहा बनाने की तक्नीक भारत से ही आई है और ऐसा लोहा बनाना जानते हैं जिस पर कभी जंग नहीं लगती वो आज भी कभी देखना हो तो चले जाए ये महरोली का खंबा खड़ा हुआ है वो कहता इनको ऐसा लोहा बनाना आता है तो इंस्टूमेंट अक्षे अच्छे बना लेते और वो एक मज़े की बात कहरा है कि जिस समय इंग्लेंड में हम चिकित्सा कराते हैं अपनी कोई बीमारी की तो उस समय 1835 में इंग्लेंड में चिकित्सा क्या होती है जरा सुनिए और यहां कोई अलोपेथी डॉक्टर है तो वो जरा ध्यान से सुने 1835 में इंग्लेंड में चिकित्सा व्यवस्था होती है तो क्या है एक ही चिकित्सा है उनके पास हिपोक्रेटिस मेडिसिनल सिस्टम एक Hippocrates नाम का कोई आदमी हुआ एंग्लेंड एसा से करीब धाईसो साल पहले सॉरी ग्रीस में हुआ एंग्लेंड में ग्रीस पे हुआ तो उसमें कुछ सिध्धान्त दिये हैं वही सिध्धान तैलोपेथी का मूला दार सारे के सारे से तो Hippocrates क्या कहता है वो कहता है शरीर में कोई भी बीमारी घुज गई तो उसका एक ही कारण है कि रक्त आपका दूशित हो गया है कोई भी बीमारी हो सर्दी हो गई, जुकाम हो गया, बुखार आ गया, खासी हो गई आपको डाइरिया हो गया, डिसेंट्री हो गयी, लंग इंफेक्शन, कुछ भी हो गया तो हिपोक्रेटिस एक ही बात में डाइगनोसिस देता है कि आपका रक्त दूशित है, अब इस दूशित रक्त को निकालो शरीर में यही चिकित्सा तो हो कहता है कि भारत वासी चिकित्सा कैसी करते हैं और हमारे डॉक्टर कैसी करते हैं वो कहता है कि जब मुझे बुखार आता है और मैं किसी डॉक्टर के पास जाता हूँ तो वो मेरी हाथ की नस काट देता है और उसमें से खून निकलने लगता है और वो कहता है ये खून जब तक निकलेगा नहीं तब तक बुखार तुम्हारा खतम होगा नहीं कभी कभी मुझे डर लगता है कि खून के साथ जान निकल जाए मेरे और वो ये कहता है कि भारत में जो चिकित्सा व्यवस्था है इतनी अद्बुत है कि कुछ बुखार आजाए, कितने से भी कितना बुखार आजाए, वो कुछ चूरन खिला देते हैं, और अगले दिन बुखार ठीक हो जाते हैं, अच्छा ये जो कहानी उसने कही है, ये कहानी जॉर्ज वाशिंगटन ने भी कही है, आप जानते हैं जॉर्ज वाशिंगटन अ उनको आया बुखार, तो ये जो हिप्पोक्रेटिस मेडिस्नल सिस्टम है न, हाँ, एक ही सिस्टम है उनके पास, हिप्पोक्रेटिस मेडिस्नल सिस्टम, जिस पर उनके आप बहुत थीसिस लिखे गए हैं, बहुत कामूद, तो उनको आगया बुखार, और बुखार हो गया बहुत 103, 104 डिगरी तो उनका डॉक्टर आया और उनके दोनों हाथों की नस काट गया हाँ और कहा कि ये खून बहने दो अभी मैं सबेरे आऊंगा आपको देखने तो दोनों हाथों की नस कटी और रात भर में इतना खून बह गया कि सबेरे जॉर्ज वाशिंग अटन मरे हुए मिले ये है modern एलोपेथिक सिस्टम और मैकोले कह रहा है कि जिस समय हम तो सिर्फ नस काट के खून निकाल के इलाज करते हैं भारत के लोग पता नहीं क्या-क्या जड़ी बूटियों से चूरन बनाते रहते हैं पाउडर बनाते रहते हैं और वो कहता है कि इनके कॉम्बिनेशन इतने परफेक्ट हैं कि एक दो बार ही खाना पड़ता है उसके बाद खाना ही नहीं पड़ता फिर उसको पूछा गया क्या तुमने कोई लिस्ट बनाई है ये जो चूरन में कॉम्बिनेशन है इसके तो वो कहता है हाँ मैं एक लिस्ट बना रहा हूँ उसमें कुछ मेडिसनल हर्ब्स हैं कुछ रूट्स हैं कुछ प्लांट्स हैं तो वो पूछ रहे हैं कितनी संख्या हो गई है तो उसमें का 16,000 तो हो गई है पता नहीं आगे कितनी जाएगा उस जमाने में तो कुछ लोग आशिर से पूछ रहे हैं कि ये जो सिख्षा है वहाँ चिकित्सा भी दे रहे हैं सरजरी भी दे रहे हैं मेटलर्जी भी दे रहे हैं वगएरा वगएरा क्यों दे रहे हैं तो हो कहते हैं भारत के सभी आचारी कहते हैं कि जीवन एकांगी नहीं है अब ये देखिए फिलोसफी की बात जीवन एकांगी नहीं है और चुकि एकांगी नहीं है तो इसमें सब तरह के ज्यान की जरूरत होती है तो हर विद्यार्थी को सभी तरह का ज्यान होना चाहिए विशेशक जिता उसको किसी एक में होनी चाहिए ज्यान उसको सब तरह का होना चाहिए तो कहता है कि जो प्राइमरी लेवल की ज्यान है वो सब को दी जाती है medicine की, surgery की, metallurgy की, mathematics की जब वो विद्धियार्थियों की रूची उत्पन हो जाती है तो किसी एक विशे में उनको विशेशक बना दिया जाता है और फिर वो विद्धियार्थी समाज में चला जाता है उसकी सिक्षा पूरी हो जाती है, विद्या पूरी हो जाती है फिर वो समाज को अपनी सेवाएं देता है और वो एक बहुत महत्तु की बात कह रहा है कि भारत के विद्धियार्थी इन सब गुरकुलों से जब पढ़कर निकलते हैं तो उनको संकल्प कराया जाता है और संकल्प क्या कराया जाता है तो उनको ये कहा जाता है कि देखो ये जो ब्रह्मांड जगत है वो उसको अंग्रेजी में एक्स्पेंट कर रहा है ठीक से नहीं कर पाया कहीं गलती है वो मैंने ठीक कर दिया है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें उनके समझ की बाहर हैं जो हमारी समझ के लिए सामानने हैं क्योंकि हर सब्धिता में कुछ बाते विशेश होती हैं जो दूसरी सब्धिता में नहीं मिलती हैं तो बाहर वाला आकर उसको जिस चशमे से देखेगा हमारा चशमा उससे बिलकुल अलग होगा तो वो कह रहा है कि भारत में ऐसा बोलते हैं मानते हैं कि ये जो ब्रह्मांड जगत है, इसमें मनुश्य ही नहीं है, मनुश्य ये तर बहुत सारे प्राणी हैं, पक्षी हैं, जीव हैं, जनतु हैं, और सब भारतवासी मानते हैं कि सब में आत्मा है, सब में आत्मा है, और प्लेटो क्या कहता है प्लेटो करे जरा इसका सोचो वो रिपब्लिक में लिख रहा है और लॉज में उसको रिपीट किया है वो यह कहता है आत्मा सिर्फ राजा में होती है प्रजा में आत्मा ही नहीं होती प्लेटो का है ये मेरा नहीं वो कहता है आत्मा सिर्फ राजा में है प्रजा में आत्मा है ही नहीं इसलिए कानून सब प्रजा के लिए है आदेश देने का अधिकार राजा को और प्लेटो तो कहता है कि राजा के मुझे जो निकल गया वही कानून प्रजा को उसी का पालन करना है अच्छा फिर प्लेटो ने स्ट्रेटिफिकेशन किया है कि राजा तो एक वर्ग है उसके नीचे के वर्ग के उसने वर्गी करण किया है कि प्रजा में पहला कौन तो कहता है कि ये जो अध्योग पती है व्यापारी है धंदा करने वाले ये पहले इस्थर के दूसरे इस्थर पर कौन तो अध्यापक है और कारीगर है और मुजिशिएन है, संगीत कार है पेंटर है, आगे जादी दो तीसरे नमबर पर कौन तो तीसरे नमबर पर खेत में काम करने वाले मजदूर हैं फैक्टरी में काम करने वाले मजदूर हैं वो चौते नमबर पर कौन तो कहता है इस्त्रियां महिलाएं वो चौते नमबर पर आखरी पांचमा कोई नमबर नहीं है वा तो वो कहता है प्लेटो कि मैं कभी-कभी कलपना करता हूँ कि प्रजामे गलती से आत्मा आ गई तो इस्त्रियों में तो कभी नहीं आती इसलिए वो लॉज में लिख रहा है कि कभी भी किसी नियाधीश को किसी इस्त्री की गवाही पर विचार ही नहीं करना चाहिए तो आप जानते हैं ये जो मौडर्न जस्टी जुडिशियल सिस्टम निकला जिसमें से IPC, CRPC और CPC आया और हमने बिना सोचे समझे उसको अपने देश में अपनाया इस जुडिशियल सिस्टम में 1950 तक किसी महिला की गवाही को माना ही नहीं जाता था यूरोप में अदालत में चलने वाले किसी भी मुकदमे में किसी महिला की गवाही नहीं मानी जाती थी तो क्या हुआ फिर यूरोप में एक बगावत होई जिसको वीमेंस लिव कहा जाता है इस्त्री मुक्ति और इसका मेत्रत तो किया एक फ्रांसी सी लेखिका ने उसका नाम था सिमोन दबोवार उसके गुरु हुआ करते थे जोपाल सात्र जिनको आधुनिक दार्शनिकों में बहुत उचा इस्थान मिला हुआ तो सिमोन दबोवार ने सालों साल आंदोलन चलाया तब फ्रांस में इतना हुआ कि किसी तीन इस्त्री की गवाही एक पुरुष के बरावर इतना हुआ बस इतना ही हुआ और उसके बाद सिमोन दबोवार मर गई और वो कहती थी कि मैं इतना ही करा पाई यही मेरे लिए बहुत है कि कम से कम अदालत में तीन महिलाओं की गवाही एक पुरुष के बरावर तो मानी और प्लेटो चुकि यह कहता था कि इस्त्री में आत्मा नहीं होती है तो 1950 तक यूरोप के किसी भी देश में महिलाओं को वोट डालने का अधिकार नहीं था वोट डालने का तो छोड़ दो बैंक में एकाउंट खुलने का अधिकार नहीं था किसी महिलाओं एकाउंट खुलेगा तो उसके पती का खुलेगा महिला का नहीं खुलेगा और जो विदवा है तो तो उसके बेटे के नाम से खुलेगा महिला के नाम से नहीं खुलेगा जो बेटा ही नहीं है तो तो पडोसी के बेटे के नाम से खुलेगा हाँ उसके नाम से बैंक एकाउंट नहीं खुल सकता और 1950 तक यूरोप के किसी भी शहर में महिला घर से अकेली नहीं निकल सकती क्यों आत्मा नहीं है तो पता नहीं कहा जाएगी तो उसलिए उसके साथ में पुरुश का होना जरूरी है वो चाहे तीन साल का ही क्यों नहो और प्लैटो ने लिख दिया ना इस्त्री में आत्मा नहीं होती तो सारे यूरोपियन दार्शिकों ने कहा है कि इस्त्री तो मेज कुर्सी जैसी होती है जब तक इस्तेमाल करो अच्छी लगती है नहीं लगती बाहर भेग दो दूसरी लेओ ये है उनकी फिलोसफी तो मैकॉले ये सब वरनन कर रहा है कि हम तो सोची नहीं सकते हैं हमारे यहां महिलाएं गुर्कुल की आचारे हो सकती है वो कहरा है भारत में आदे से ज़्यादा गुर्कुलों की आचारे महिलाएं आदे से ज़्यादा और वो कहरा है कि ये सिर्फ गुर्कुलों की नहीं हाईर स्टडी सेंटर में भी यही है तो उसको पूछा जा रहा है कि ये भारत में ऐसा कैसे हो गया महिलाओं को इतनी सिख्षा मिल गई इतनी ऊपर आ गई तो वो कहते हैं भारत वाले बिलकुल विचित रहें ये कुछ और मानते हैं हम मानते हैं कि इस्तरी में आत्मा नहीं होती बारत वाले कहते हैं कि इस्त्री परमात्मा के सबसे नज़्दीख होती है क्योंकि उसमें पुरुष से कुछ गुण ज्यादा होते है हमारे सभी शास्त्रों में आप ये देख सकते है चाहे रिगवेद में देखना हो तो देख लीजे रिगवेद के कई सूत्रे ऐसे हैं जो ये बताते हैं कि इस्त्री पुरुष से उंची है क्योंकि उसमें ईश्वरी ये गुण है और आज की जो मॉडर्न साइंस है न इसमें इसको दूसरे तरह से कहा है कि इस्त्री में एक क्रोमुसोम जादा होता है वही सारा खेल खेलता है पुरुष में नहीं है इस्त्री तय करती है कि बच्चा होगा या नहीं होगा पुरुष में कोई दम नहीं है तो ये आज की मॉडर्न साइंस कहती है हमारी साइंस तो बहुत पहले कह चुकी है कि इस्त्री ईश्वर के सबसे नज़्दीद है हमारे कई शास्त्रों में ऐसे सूत्र है जो ये कहते हैं कि जब समाज को ये पता न चले कि क्या करना क्या नहीं करना तो इस्त्रियों से पूछो वो बताएंगी कि क्या करना क्यों? क्योंकि उनको फंक्शनल नॉलेज सबसे ज़्यादा होती है फंक्शनल नॉलेज हम समझते है जो क्रियात्मक ग्यान है जिससे कुछ हो जाता है ऐसा ग्यान उनको सबसे ज़्यादा है और फाल्तू ग्यान पुरुशों को बहुत होता है और उसका तमाशा देखना हो वो मा वहन की गालियां देते हैं और इस्त्री सांसदों को चुपचाफ निकल जाना पड़ता है भारत में पता है क्या माननिता है भारत में माननिता ये है कि भाषा का विकास इस्त्रियों ने ही किया है भाषा का विकास इस्त्रियों ने ही किया है पुरुष की ताकत नहीं है भाषा का विकास करने क्यों? क्योंकि भारतिय भाषाओं में भारतिय भाषा है पता है? संस्कृत, तमिल, तेलगु, कन्नड़, मलियालम, बंगाली, मने बंगला, आसामी, उडिया ये सब भारतिय भाषा है और हिंदी, उर्दू मिलने से पहले है अभी तो हिंदी, हिंदी नहीं रही है, उसमें बहुत कुछ उर्दू गुजगई है फारसी पता नहीं क्या क्या गुजगई है तो हिंदी, उर्दू मिलने से पहले और बाकी सब भारतिय भाषा है आपको मालूमें इनमें गालिया नहीं है एक भी गाली नहीं है और गाली नहीं है तो ये सिद्ध करता है कि ये भाषा इस्त्रियों नहीं रची है हाँ क्योंकि इस्त्रियों में कितना भी गुसा हो गाली नहीं निकलती उनके मूँ से क्योंकि ईश्वरी ये गोन है उनमें कुछ तो महकुले कह रहा है कि भारत में इस तरी ईश्वर के नजदीक है फरमात्मा के नजदीक है और वो एक सुत्र सुना रहा है पता नहीं उसको कहां से मिल गया वो कहता है भारत के लोग ऐसा कहते है कि इस्त्री के बिना मोक्ष नहीं होता और ये एक बिन मुझे भी अनुगव हुआ है मैं धक्षन भारत में गया था एक गाहों में या ख्यानबे में वो गाहों में एक मंदिर है बड़ा मशूर मंदिर है मैंने सोचा मैं भी दर्शन करूँ तो पुझारी में का आप अंदर नहीं जा सकते मैं पूछा क्यों कि आप ब्रह्मचारी है मैं पूछा तो क्या हुआ ब्रह्मचारी हूँ अंदर नहीं जा सकता क्यों नहीं जा सकता कि आप पवित्र नहीं है मैं पूछा वो कैसे उन्होंने का पवित्रता तो इस्त्री के आने के बाद ही आती है और वो ब्रह्मुचारी ने इतनी गंभीरता से कहा कि वैं देखने लगा उसका चेरा ये बोल क्या रहा है तो उसने कहा कि इस्त्री के जीवन में आने के बाद ही पुरुष पवित्र होता उसके पहले तो वो लंपट होता है तो मंदर में मुझे गुस्मे नहीं दिया उसमे और वो कहता आप तो क्या हजारों साल से यहां कोई भी व्यक्ति बिना पत्नी के मंदर में गया नहीं है तो मैंने का ठीक है फिर कभी हो तो सोचूंगा तो मैं वापस चला आया ये बात को महकौले बोल रहा है वहां कि भारतवासी बोलते हैं कि मोक्ष इस्त्री के साथ ही होता है और हमारे सभी रिशी मुनी ग्रहस्त थे सद ग्रहस्त थे ब्रह्मचारी नहीं थे मैंने जितने रिशी मुनियों को आज तक पढ़ाए सभको तो नहीं पढ़ा लेकिन जितने को पढ़ाए सब ग्रहस्त थे इसलिए ग्रहस्ताच्रम कोई उँची चीज है हमारे तो ये वो बोलता है कि जब उँची चीज आपके पास है तो उससे और उची प्राप्त करने की ताकत है जो उची नहीं है तो ज़्यादा उची तो मिलेगी नहीं तो भारत में तो इस्त्री का ये हैसियत है कि वो अगर नहीं है तो परिवार नहीं है समाज नहीं है, संसकार नहीं है, भाषा नहीं है, ग्यान नहीं है इसलिए भारत में इस्त्रिया तो बहुत हूची है फिर वो कहता है कि हमारे यहां इंग्लेंड में तो गाउं गाउं में इस्त्रियों को मारते पीटते हैं जलाबी दे देते हैं आपको मालूम है यूरोप में धाई ऐसार साल एक परंपरा चली है विच हंटिंग बहुत किताबें लिखे गई हैं इसको बहुत लिखा विच हंटिंग समझे विच माने क्या कहना चलिए हिंदी डायन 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 कहते हैं डायन को ढूणना और उसको मारना यह बहुत बड़ा खेल चलता था यूरोप के सभी देशों में जर्मनी, फ्रांस, सुईदन, सुजलेंड, डेनमार्क, नॉर्वेस सब देशों में और धाई हजार साल चलता था गाओं में ढून ढून के ऐसी महिलाओं को मारा जाता था जिनके पती की मृत्ति हो गई हो तो मान लिया जाता था यह तो विच हो गई है और इसको हंट करना है, मने मार देना है उनको जिन्दा जलाना, कभी उनको जमीन में खड्डा खोद के गाड़ देना बाल पकड़ें उनको खींच लेना तरह-तरह के अप्याचार उनके ओपर होते थे और किस देश में, किस साल में कितनी महिलाओं को भी छंटिंग किया गया इसके रिकॉर्ड्स आजकल में इकठे कर रहा हूँ तो हमारे हाँ जब सती प्रथा की कहानी चर्चित हुई न विलियम बेंटिंग के द्वारा उसी साल में इंगलेंड में 2700 से ज़्यादा महिलाओं को डायन कहके मार डाला गया उसी साल अब हुआ क्या कहानी में कि विलियम बेंटिंग ने अपने देश में जो 2500 से ज़्यादा महिलाओं को डायन मरवाया कहके उसकी चर्चा तो की नहीं आचता है एक किसी महिला को इस देश में दायन सिद्ध करके मरवा दिया उसको इतना ग्लोरिफाई कर दिया कि भारत के सभी गाओं में यही होता है और विलियम बेंटिंग को तो कुछ समझ भी नहीं थी अकल भी नहीं थी अभी थोड़े दिन पहले इस प्रशन का मुझे उत्तर मिला भारत देश में आप जानते हैं कि 4500 से ज़्यादा बनवासी जातियां है 4556 है कुछ बनवासी जातियां जैसे गौंड हैं वो एक बनवासी जाती है ऐसे ही गौंड जैसे 4500 से ज़्यादा समू है इनके बीच में मैं पुछले कुछ सालों से घूम रहा हूँ और मैंने वहाँ देखा कि सती का मतलब क्या होता है सती कहती किसको एक बार गौंड लोगों के एक बहुत बड़े सम्मिलन्मे में गया और वहाँ किसी को सती किया जाना था मैंने का चल के देखू ये होता क्या है सती होना तो वहाँ हुआ ये था कि एक महिला के पती का देहान्त हो गया स्वर्गवास हो गया और पती का स्वर्गवास हो गया तो उसकी अंतिम यात्रा के लिए गाउं के लोग जा रहे हैं अंतिन संस्कार वो ऐसे ही करते हैं जैसे हम करते हैं अगनी दाह करते हैं लक्णियां इकटी करते हैं तो मैंने देखा कि उसकी पत्मी आती है और उसके चारों तरफ प्रदक्षणा करती है और संस्क्रिप्ट के मंत्र बोलते हैं कभी कभी उनको भूल जाएं तो वो अपनी भाषा के मंतर बोलने लगते लेकिन मंतर उचार होता है बराबर होता है पूरे समय होता है जितने समय तक लाश जलती है तब तक वो मंतर उचार करते रहते हैं कुछ ना कुछ बोलते हैं तो मंत्रो चार हो रहा है पत्नी उसकी प्रदक्षणा कर रही है तो एक चक्कर उसने लगाया और उनकी अपनी भाशा में सबके सामने हाथ जोड़ कर कहा कि आज मेरे पती का स्वर्गवास हुआ है समाज में ऐसा कौन सा समू है जो मेरी सुरक्षा की जिम्मेदारी लेगा व यह आवश्यक है क्योंकि उसको जीवन बढ़ाना है तो इसलिए उसको सुरक्षा की जरूरत है प्राकरतिक सुरक्षा भी चाहिए दूसरे तरह की भी सुरक्षा चाहिए क्या मेरी बेटियां जिम्मेदारी लेंगी बेटियोंने हां बोल दिया तो आ जाएगी नहीं बोला तो फिर चौथा चक्कर लगाईगी फिर वो पूछेगी कि क्या समाज के प्रतिश्ठित लोग जिनको हम क्या कहें महाजन महाजन लोग मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर अमदे और उन्होंने हाँ बोल दिया तो आ जाएगी ना बोल दिया तो फिर चक्र लगाएगी 5 फिर वो पूछेगी कि इस समाज के आचारे लोग उपाचारे लोग मेरी जिम्मेदारी लेंगे अगर हाँ बोला तो उनके पास आ जाएगी नहीं तो चक्कर लगा के गाउं छोड़के चली जाएगी और गाउं कहेगा कि वो सती हो गए ये है सती होना और इसको बिगाड दिया अंग्रेजों ने क्या कहा कि उसको जबरजस्ती चिता में धकेल देंगे और ये कर देंगे फिर वो जाती कहा है उसके पीचे पीचे में गया तो उस गाउं का कोई मंदिर होगा वहां जाएगी और अपना बाकी जीवन उसी मंदिर में बिताएगी वो ये कहती है कि जब कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा तो अब भगवान मेरे लिए जिम्मेदारी लेंगे तो मंदिर में जाके पूजा करेगी, पाठ करेगी, अपना जीवन उसी से चलेगा उसका और जैसे ही वो मंदिर में जाके पाठ पूजा करने लगेगी तो समाज की आधर नहीं हो जाएगी और सब उसको साश्टा विदंडवत प्रणाम करेंगे फिर हम गोंड लोग कहेंगे कि ये हमारी सती है हम उसको एक्स्प्लेनेशन क्या देंगे, वो पती के साथ जिंदा जला दी गई, वो सती है सती होना कोई उंचा कर्म रहा है इस देश में हम उसको समझ नहीं पाए अंग्रेजों ने जो description दे दिया उसी को अंतिम मान के हमने अपना मान लिया कि ऐसा ही कुछ होता होगा, ये होता है और ये सिर्फ गोंडों में ही नहीं होता, भीलों में भी होता है गोंड हैं, भील हैं, जितने तरह की जंजातियां हैं, जादा तर में ये होता है तो मेकोले कह रहा है कि भारत में तो इस्तरियों का इस्थान बहुत उंचा है परिवार में उंचा है, समाज में उंचा है, भाषा उनके यहां से निकली है functional knowledge उन्होंने समाज को दिया है, इसलिए इन के लिए तो सब कुछ विशेश होता है इसलिए गुरुकुलों में आचारे इस तर पर बहुत इस्तरियां है ये हैरानी की बात नहीं वो कहता हमारे समाज में उल्टी इस्तरियों का इस्थान सबसे नीचे है इसलिए हमारे यां हर काम में वो सबसे पीछे है तो इस तरह की कुछ बाते हैं जो मेकोले के डॉकुमेंट्स बताते हैं और विलियम एडम ने इससे भी जादा कुछ खोज की है और उसके डॉकुमेंट्स इससे भी आगे की कई बाते हैं कि बारत के ये जो गुरुकुल है, इन गुरुकुलों का योगदान क्या है समाज में। तो विलियम एडम ने एक गुरुकुल की कहानी लिखी है अपने दस्तावेजों में, आंधर प्रदेश में कावेरी नदी के पास, विशाखा पत्नम से थोड़ा दूर, एक गुरुकुल है, उसका नाम गाओं का मैं भूल रहा हूँ, तो वो गुरुकुल है, उसने क्या योगदान दिया है, तो वो कहता है विलियम एडम की ये जो गुरुकुल है, ये बहुत पुराना है, और उसके दस्तावेश पुराने है बारवी शताब्दी का वो गुरुकुल है और वो गुरुकुल है सिविल इंजिनिरिंग का कंस्ट्रक्शन में सिविल इंजिनिरिंग तो कहता है इसका योगदान क्या है तो विल्यम एडम कहता है कि इस गुरुकुल के विद्यारती और आचारियों ने मिलके कावेरी नदी पर एक डैम बनाया है बांध बनाया है जो दुनिया का सबसे पहला बांध है मुझे नहीं मालूम था विल्यम एडम के डॉकुमेंट्स पढ़ने के पहले कि दुनिया का सबसे पहला बांध भारत में बना है फिर जैसा उसने डिस्क्रिप्शन दिया है उसको खोजते खोजते में पहुँच लिया है और अपनी आँखों से देखके आया कि वो डैम अभी तक जीवित है उस डैम पर तेलगू भाशा में एक पत्थर लगा हुआ है जिस पर तारीख है सन 1238 में वो बना है आज से लगबग 800-800 साल पुराना है और वो डैम की विशेशता क्या है पत्थर और चूने से बना है और आप जानते हैं दक्षिन भारत में सबसे ज़्यादा प्रवाह वाली नदी है कावेरी कावेरी जो है ना पेरेनियल रिवर है साल के बारों महीने पानी रहता है उसमें और पानी का फ्लो सबसे तेज है और पानी का दबाव भी उसका सबसे तेज है तो कावेली नदी पर जहां सबसे तेज गती से पानी बहता है उस नदी पर बांध बना दिया बांध की लंबाई कितनी है और उसकी चोड़ाई कितनी है लगवग एक किलो मीटर देड़ किलो मीटर के आसपास उसकी लंबाई है देड़ किलो मीटर लंबा बांध है और बांध बनाया कैसा है ऐसा है जैसे जैड होता है ना जैड ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे जैड शेप में पूरा बांध है तो वो वरण कर रहा है बिलियम एडम के ये गुरुकुल के विद्धियारती और आचारियों ने बनाया है इसकी विशेश्टा क्या है तो विशेश्टा ये है कि ये जेट शेप में है जेट शेप में क्यों बनाया स्ट्रेट लाइन में क्यों नहीं बना दिया एक रेखी रेखा में क्यों नहीं बना दिया तो कहता है इसका जबाब मुझे नहीं मालूँ क्यों बनाया बहुत दिन मैं भी सोचता रहा कि ऐसा क्यों है अब मेरे समझ में आया थोड़े दिन पहले कि ये जब सीधी रेखा में आप कोई दीवार बनाए और पानी बहुत तेज गती से आए तो दबाव इतना जदा है कि बहुत जल्दी वो तूट जाएगा लेकिन अगर आप उसी सीधी रेखा कि दीवार को ऐसे ऐसे कर दो तो पानी का प्रेशर डाइवर्ट हो जाएगा और वो डेम कभी भी नहीं तूटेगा अब समझ में आया कि वो सवा आट सो साल से कैसे जिन्दा है तो वो बोल रहा है कि ये एक गुरुकुल ने बनाया हुआ है और वो गुरुकुल विशाखा पत्नम के नजदी कभी चला करता था मैं जब गया इसको देखने देखने के बाद हैदराबाद लोटा तो उनकी जो आर्काइब्स है उसमें गया तो आर्काइब्स में उसके डॉकुमेंट्स मुझे मिल गए और गजट में भी इसके बारे में वरनन है तो वो कह रहा है विलियम एडम के भारत के गुरुकुमें पढ़ने वाले विद्धियारती और उनको पढ़ने वाले आचारी कितने समाज के काम करते हैं उसका ये नमूना है राजा डैम नहीं बनाते हैं विद्यारती और उनके अध्यापक मिलके डेम बना देते है और विलियम एडम लिख रहा है कि भारत में ऐसे हजारों तालाव गाउं गाउं में विद्यारतीयों ने और उनके अध्यापकों ने बना दी है ऐसी हजारों गोशालाएं गाओं गाओं में विद्धियारतियों ने और अध्यापकों ने बना दी ऐसी हजारों समाज उपयोगी चीज़ है जैसे धरमशालाएं, कुएं, पानी की रहेट ये सब विद्धियारतियों ने अध्यापकों के साथ मिलके बना दी तो विलियम एडम कहरा है कि भारत के गुरुकुल सिर्फ सिक्षा का केंद्र या विद्या का केंद्र ही नहीं है ये गुरुकुल अपने विद्यारती और अध्यातों के साथ मिलकर समाज के इतने बड़े काम कर रहे हैं जो वर्सों वर्षों तक भारत के लोगों के उपयोग में आने वाले हैं तो इस तरह की थी हमारी सिखषा व्यवस्था अब क्या हुआ इस सिखषा व्यवस्था को जब मैकॉले ने फूरे ठीक से डिस्क्राइब किया लंदन में तो लंदन में ब्रिटिश पार्लेमेंट के सभी सांसोदों ने कहा कि अगर ऐसी सिख्षा व्यवस्था भारत में हैं तो भारत तो बहुत समुर्द शाली है, पैसे वाला है, ये हमें समझ में आता है। कई गुर्कुलों का उसने वरणन किया है जो क्रशी विज्ञान सिखाते हैं, क्रशी शास्त्र सिखाते हैं, तमिलनाडू के कई गुर्कुलों का जिक्र है जिसमें क्रशी विज्ञान ऐसा सिखाया जाता है, जहां एक एकड़ में 56 कुंटल चावल पैदा होता है, उसकी तीस में विलियम एडम कह रहा है कि एक एकड में 56 कुंटल धान पैदा करना तो सामान में बात है और ऐसी सिक्षा देने वाले विद्या देने वाले सेकड़ों गुरकुल भारत में तो कुछ कृशी सिखाते हैं कुछ मेटलर्जी सिखाते हैं कुछ कंस्रक्शन इंजिनिरिंग में सिखाते हैं कुछ और कुछ सिखाते होंगे ऐसे 18-20 विश्यों के सारे ये गुरकुल है तो वो कह रहा है कि भारत सुखी है समरुद शाली है वो इन गुरकुलों के कारण तो वो कह रहा है कि अब भारत को अगर गुलाम बनाना है तो इस सिख्शा विवस्था को जब तक हम तोड़ेंगे नहीं तब तक भारत गुलाम बनता नहीं तो फिर उसको पूछ रहा है इंग्लेंड का राजा कि अब आपके पास क्या योजना है तो कहरा है कि मेरे पास एक योजना है कि हमारी जो सरकार भारत में चल रही है उसको आदेश दिया जाए कि भारत के ये जो गुरुकुल है इंडिजिनेस एजुकेशन सिस्टम वो कहते हैं इसको भारत का इस्थानिय सिक्षातन तो कहरें जो इंडियन एजुकेशन सिस्टम है या इंडिजिनस एजुकेशन सिस्टम है इसको कानून बनाकर हम गैर कानूनी घोशित कर देंगे इल्लीगल कि ये सब कुछ अवैधानिक है गैर कानूनी उसके लिए कानून बना देंगे लंदन में यहां से वो चला जाएगा भारत में उसको लागू करा देंगे, थोड़े दिन में ये सब गुरुकुल बंद हो जाएगे, क्योंकि हमारे पास जब कानून आ जाएगा, तो कानून के डंडे से हम इनको बंद करा देंगे, कि ये इलीगल है बंद करो, नहीं बंद क हुआ, बाद में भारत की संसथ में पारित हुआ और उसको लागू किया गया, तो उसमें तैय ये किया गया, कि जितने भी गुरुकुलों में संस्कृत माध्यम से विद्या सिखाई जाती है, वो सब गेर कानूनी। फिर कहा गया कि जितने भी गुर्कुलों में इस्थानिय भाशाओं की मदद से जैसे तेलवू, तमिल, कन्नर, मलियालम, मराटी, गुजराती इनके माध्धियम से विद्या दी जाती है वो भी गेर कानूनी तो कानूनी क्या? कानूनी वो जहां अंग्रेजी के माध्धियम से सिक्षा दी जाती है, वो कानूनी तो मेकॉले ने क्या किया? ये कानून लागू कराके फिर भारत के गुर्कुलों पर डंडा चलाया, बुल्डोजर चलवाए, एक एक करके उनका दाश किया जहां गुर्कुल बंद नहीं हो पाए, वहां के अध्यापकों को जेल में डाल दिया, विद्यारतियों को जेल में डाल दिया, कई कई जगे तो अध्यापकों के हाथ काट दिये गए, सिर काट दिये गए, कई कई गुर्कुलों में आग लगा दी गई, उनके पुस्तकाले जला दिये ये सब अंग्रेजों ने अत्याचार सौ साल तक किया 1840 से 1940 तक इधर वो अत्याचार करते गए भारत के गुर्कुल खतम होते गए दूसरी तरफ उन्होंने कॉन्वेंट इसकूल शुरू किये जो यूरोप में आज भी चलते हैं और किसी उद्देशिकी पूर्ती के लिए चलाए जाते हैं मैं आपको एक इंट्रिस्टिंग बात और बता दू कि जो अंग्रेजी दस्तावेजों का मैं अध्यन कर रहा हूं उसमें से एक और दस्तावेज है ये कॉन्वेंट क्या होता है यूरोप में एक बहुत खराब परंपरा है जो अभी 1950 तक चलती रही जैसे इस्त्रियों को वोट देने का अधिकार नहीं इस्त्रियों में आत्मा नहीं वो बेंक एकाउंट नहीं खोल सकते ऐसी एक बहुत खराब परंपरा इंग्लेंड में, फ्रांस में, जर्मनी सभी देशों में, कि बच्चों को घर में रखना नहीं बच्चे पैदा हुए तो अनाथाश्रम में देना ये उनकी पुरानी परंपरा है और कई लोगों ने तो क्या किया है कि बच्चों को पैदा होते ही घर के बाहर टोकरी में रख दिया कि अनाथाश्रम का कोई आएगा उठा ले जाएगा, लेकिन कई बार कुत्ते उठा ले जाते हैं, बेडिये उठा ले जाते हैं यूरोप का जो आधुनिक फिलोसफर्स में माना जाता है न, रूसो उसके पाँच बच्चे पैदा हुए, चार को उसने ऐसे ही छोड़ दिया, घर के बाहर टोकरी में रखके, दो को कुत्ते खा गए दो को नाथाश्रम वाले ले गए यूरोप में ये बहुत पुरानी परंपरा है, बच्चों को लावारिस छोड़ना, क्यों छोड़ना तो प्लेटो कहता है कि इस्त्री और पुरुष के आनंद के छणों में बच्चे बाधा है इसलिए मत रखोगा ये प्लेटो की सिक्षा है, वो कहता है कि अच्छे नहीं हैं बच्चे घर में रखना और वो ये कहता है कि जीवन का चरम तो आनंद ही है और वो भी शरीर का आनंद है वो कहता जीवन तो इसी के लिए मिला है कि हम शारीरिक आनंद की प्राप्ति करें और बच्चे इसमें बाधा है तो बच्चों को रखना नहीं घर में तो छोड़ देना तो वहाँ बच्चे छोड़ने की परंपरा है अब बच्चे छोड़े जाते हैं तो राजा उनकी व्यवस्था करे छोड़े हुए बच्चों की तो राजा कुछ संस्थाएं खड़ी करता है उन संस्थाओं को कॉन्वेंट कहते हैं कॉन्वेंट माने लावारिस बच्चों को पालने वाली संस्थाएं अनात बच्चों को पालने वाली संस्था है कॉन्वेंट माने अनात बच्चों के स्कूल लावरिस बच्चों के स्कूल तो यूरोप में ये कॉन्वेंट चलते हैं तो ये मेकॉले कह रहा है कि भारत में भी यही चलाएंगे तो कोई सांसत उससे पूछ रहा है कि भारत में कोई अनात होता है उसने का होता तो नहीं है लेकिन हम बनाएंगे होता तो कोई नहीं है क्योंकि भारत में किसी बच्चे के माता पिता भी मर जाएं तो उसके चाचा चाची है ताउ ताई है मामा मामी है मौसा मौसी है बुआ फूपा कोई तो लेगा उसको यूरोप में तो हैं माता पिता तो भी छोड़ देंगे तो यूरोप में ये जो लावारिस बच्चे हैं इनको पालने के लिए कॉन्वेंट खड़े किये जाते हैं कॉन्वेंट को चलाने वाले ज़्यादा तर क्रिश्यन इंसिट्यूट होते हैं या चर्च होता है राजा चर्च को दान देता है और उस पैसे से ये सब चलते हैं तो सबसे पहला कॉन्वेंट इस मैकॉले ने भारत में खुलवाया कलकत्ता और उस Convent में कोई पढ़ने नहीं आता था तो इसने दूसरा कानून बनवाया कि जो भारतवासी East India Company और अंग्रेज सरकार की नौकरी करेंगे और कलकत्ता में रहेंगे उनको अपने बच्चे यहां भेजना आवश्यक है नहीं तो नौकरी जाएगी तो जवरजस्ती भारतवासी जो उनकी आँ काम करते थे उन्होंने अपने बच्चे भेजना शुरू किया फिर दीरे एक Convent से दो हुआ दो से तीन हुए तीन से दस दस से दीस पचास सो अब हजारों हो गए अब भारत में ऐसा कोई गाउं नहीं जहां Convent नहीं तो मैकोले ने एक विश बीज डाल दिया जो अभी वट बरक्ष बनके फैल गया अब तो ऐसे ऐसे Convent स्कूल हैं इस देश में बजरंग बली Convent स्कूल आपको देखना हो तो मैं दिखा सकता हूं आपको बंबई में है ग्रांट रोड के पास है रेलवे स्टेशन से बिलकुल सटा हो बजरंग बली Convent स्कूल हाँ और एक Convent स्कूल है संतोशी माता Convent स्कूल एक है सरस्वती देवी Convent स्कूल एक महावीर स्वामी Convent स्कूल खुला है अभी बैंगलोर में जबर जफ्त अब इनको पूछो चलाने वालों को कि बजरंग बली का Convent से क्या रिष्टा है या सरस्वती देवी कब Convent स्कूल में पढ़ने गई थी मूर्खों के मूर्ख इस देश में पैदा हो गई ना तो अंग्रेज है ना तो हिंदुस्तानी है खिचड़ी बनके इस समाज में बड़े हो है ना उसमें से आप चावल निकाल सकते है ना मूम की दाल का दाना निकाल सकते है ये खिचड़ी लोगों ने देश का सत्यानाश कर दिया ये सम मेकोले की संतान है मेकोले तो छोड़ गया कुछ जब अंग्रेज गये थे ना तो रिकॉर्ड्स बताते हैं कि साड़े तीन सो कॉन्वेंट स्कूल थे पंदर अगस तुन इस सो से तालीस तक अब शायद वो तीस पेंतीस हजार हो गए हो तो कोई आश्वर की बात नहीं अब यूरोप में जो कॉन्वेंट स्कूल है वैसी ही सिक्षन यहां हो रहा है यूरोप में क्या होता है न मैंने आप से का कॉन्वेंट माने लावरिस बच्चों के स्कूल तो वहाँ जो बच्चे पढ़ने आते हैं उनको सिखाया जाता है कि देखो ये जो अध्यापक है वो अध्यापक नहीं है ये फादर है ये मदर है क्योंकि असली का पता नहीं असली का तो कुछ पता नहीं लावरिस है किसका है बाहप उसका और कोन है उसकी मा तो इसकुल में जो पढ़ाने वाले होते हैं ना टीचर तो पुरूश है तोफादर, बहने ओल्ड एज है तोफादर और यंग एज है तो ब्रदर और ओल्लेडी है कोई तो मदर और यंग लेडी है तो सिस्टर तो कॉन्वेंट में उनको बुलवाते हैं ये फादर है ये मदर है ये ब्रदर है ये सिस्टर है क्योंकि असली नहीं अब हमने भारतवासियों ने बिना सोचे नकल कर लिया उसका हमारे यहां तो घर में हैं असली और कॉन्वेंट में जा रहा है बच्चा तो वहां होगे नक बगवान करश्म की दो माता हैं थी एक ने जनम दिया एक से पाला राम चंदर जी मानते हैं कि मेरी तीन माहें एक ने जनम दिया है बाकी दो प्रेम दे रहें तो माता हैं दो हो सकती हैं तीन हो सकती हैं बाप वमीशा एक ही होता है अब हमारे konvent में पढ़ने वाले नौने हालों के हर एक के दो-दो बाप एक तो घर में हैं असली और दूसरे हैं वहाँ नकली और मैं आपको अंग्रेजी की एक शब्द की व्याख्या करता हूं अंग्रेजी में एक शब्द होता है जो गाली के रूप में इस्तेमाल किया जाता है बास्टर्ड बास्टर्ड वही होता है जिसके दो बाप होते है तो हमने अपने अपने नौने हालों को सबको बास्टर्ड बनाने का दंदा शुरू कर दिया है और बड़े गर्व से कहते हैं, मेरा बेटा सेंड मेरी कॉन्वेंट में जाता है, जीसस कॉन्वेंट में जाता है, फलाने कॉन्वेंट में, धिमा के कॉन्वेंट में, फिर उन कॉन्वेंटों में बड़ी-बड़ी विचित्र विचित्र चीजना सिखाई जाती है, आजकल सि परंपरा है बिना शादी के साथ रहने की एक शब्द चलता है यूरोप में लिव इन रिलेशन्शिप माने शादी तो करने नहीं है लेकिन साथ में रहना है और यह क्यों ऐसा है इसमें छुटका रहासान है सबेरे किया शाम को निकल गए कहीं दूसरे के घर में घुज गए पर दूसरे के तो जैसे कुटे घूंगते रहते न ऐसे लिव इन रिलेशन्शिप माने कुट्टा संस्कृती लेकिन मुझे कई बार लगता भारतिये कुट्तों से भी जादा खराब यूरोप्यन कुट्टा संस्कृती भारतिये कुट्ते फिर भी थोड़े वफादार है यूरोप वाले तो इतने भी नहीं है तो ये living relationship का चक्कर बहुत है और आपको सुनकर आशर होगा कि पहले से और आज तक यूरोप की 70% प्रजा बिना शादी के रहती है बिना शादी के रहती है आप अभी भी जाके देख लो लंदन में पैरिस में कहीं भी अमेरिका में तो ये प्रतिशत 78% है बिना शादी के रहते हैं अब बिना शादी के रहते हैं तो पत्नियां बदलती हैं माफ करो पत्नी तो हो ये नहीं सकती इस तरियां बदलती रहती है उनको वो विचितर विचितर नामों से संबोधित करते है इंग्लेंड में एक नाम चलता है मिसिज मिसिज लॉयड, मिसिज टोपनो, मिसिज ये, मिसिज वो माने ये उसकी रखेल है जिसके नाम सिकाए मिसिज माने पत्नी को छोड़कर कोई भी महिला जिसके साथ आप बिस्तर शेयर करते हैं वो सम मिसिज होती है तो वहां तो ये है सारा खेल इस्त्रियां तो शादी के बिना पुरुष तो शादी के बिना तो कभी-कभी बीच बीच में यूरोपियन लोगों को कुछ अच्छे विचार भी आ जाते हैं तो चौथी शताब्दी में आज से लगबग सोले सो साल पहले एक व्यक्ति पैदा हो गए रोम में उनका नाम था वेलेंटाइन वो चर्च के पादरी हो गए उन्होंने भारत का साहित्य कुछ पढ़ा भारतिय साहित्य बहुत जगे फैला है हम सब जानते हैं तो वो पढ़ लिया उनके विचार बदल दे उनका कहना है कि सब को शादी करके ही रहना चाहिए और वो प्रचार करने लगे गाओं गाओं भूम के कि भाई शारीरिक संबंद बनाओ तो पहले शादी करो तो राजा जो था उस समय क्लॉडियस नाम का एक राजा था रोम में वो कहता था आप यह क्या बकवास करते हैं वो कहते थे यह बकवास नहीं है बहुत अच्छी जीवन पद्दिती है पूरवी भारत में पश्यम भारत में सब जगे यही चलती है वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं इस्तरियां बहुत अच्छी है आप भी अगर इसमें आ जाओ तो बहुत अच्छा होगा बीमारियां कम हो जाएंगी वगेरा वगेरा समाज व्यवस्थित हो जाएगा तो वो घूमते थे गाओं गाओं परचार करते थे भई शादी करो शादी करो शादी करो और राजा जो होता था, वो रोपता था कि शादी क्यों करना, हमारी तो परंपरा है बिना शादी के रहना, तो राजा और कि वेलन्टाइन का जगड़ा चलता था, तो वेलन्टाइन साथ क्या करते थे, कि जो भी शादी करने को तैयार हुआ, उसको अपने चर्च में बुलाते थे, और उसकी शादी करते में ये सिलसला उन्होंने 20-25 साल चलाया अब वो राजा बहुत परिशान हो गया तो एक दिन उसने वेलेंटाइन को फासी पर लटकाने का आदेश दे दिया तो 14 फरवरी सन 498 को वेलेंटाइन को फासी पर लटका दिया गया तो जिनकी उन्होंने शादियां कराई थी वो बहुत दुखी हो गए तो उनकी याद में उन्होंने वेलेंटाइन डे मनाना शुरू कर दिया तो ऐसे वेलेंटाइन डे आया अब उनके कॉन्वेंट में वेलेंटाइन डे मनाते हैं अब हमारे भी konvent में चालू हो गया valentine day, valentine day यहां तो कोई समस्या नहीं है शादी करके रहने के वहां तो शादियां ही नहीं होती है अब हमारे इसकूलों में valentine day मनाता है तो बच्चे क्या करते हैं? greeting card खरीपते हैं अपनी अम्मा को देते हैं फिर बाप को भी दे देते हैं, इन मुर्खों को पता ही नहीं कि वेलेंटाइन थे, कौन इसका मतलब क्या है, अम्मा को पूछ रहे हैं, अभी थोड़े दिन पहले, बंबई में में एक बुजुर्ग आदमी को मिला, जिनकी 75 साल की उम्र है, उनके पास 18 ग्रीटिंग काड आ वेलेंटाइन, 75 साल के बुजुर्ग आदमी से लड़कियां पूछ रहे हैं, would you be my वेलेंटाइन? ऐसा अधकचरापन है, ये सब कौन्वेंट में से हमारे बच्चे सीख सीख के निकल रहे हैं, और इन कौन्वेंट स्कूलों में क्या-क्या सब सिखा दिया, वो कहता था न कि भारत वासी जितने साल इसमें से पढ़कर निकलेंगे ना तो वो शरीर से दिखने में भारती होंगे, आत्मा से अंग्रेंज हो जाएंगे, फिर यही हमारी मदद करेंगे, और भारत को गुलाम बनाई रखने में व्यवस्था करेंगे, तो संसकार देना है उनको तो पराहे प्लेटो के समय से चली आ रही है कि बच्चे जब पैदा हुए ना तो घर में तो रखने नहीं, बाहर छोड़ देने हैं, तो उन बच्चों को मां का दूद नसीब नहीं है, तो चर्च में जो होती है ना सिस्टर्स होती है, वो अपना दूद उनको उपलब्द करा है कि कोई बच्चा लगातार दो-तीन दिन तक बिना विवाहित किसी महिला को लगातार इस्तन पान करे तो चौथे-पांच्वे दिन से दूद आना शुरू हो जाता है, तो उनके नर्सिंग जो होती है, वो सिस्टर्स के दौरा होती है, या नर्सिंग के दौरा होती है, मा एक दिन मनाना हो तो वो Mother's Day मनाते हैं जिस दिन माँ अपने बच्चे को दूद पिलाने के लिए वहाँ जाती है Convent तो उनके आप Mother's Day होता है ऐसे उनके आप Father's Day होता है Father's Day का चक्कर क्या है यूरोप के बच्चे वैसे तो घर में रहते नहीं जो गलती से किसी ने रख लिये तो उनको अपने बाप के साथ खाना खाने का अधिकार नहीं है डाइनिंग टेबल पर अपने बाप के साथ वो नहीं बैठ सकते बाप अपने डाइनिंग टेबल पर खाना खाएगा दोस्तों के साथ जब वो चला जाएगा खाना काके तो बाद में बच्चे डाइनिंग टेबल पर बैठते हैं लेकिन साल में कोई एक दिन वो फिक्स करते हैं जब बच्चे बाप के साथ बैठें डाइनिंग टेबल पर उस दिन वो Fathers Day मनाते हैं अब उनके मदर्स दे, उनके फादर्स दे, उनके ब्रदर्स दे, उनके सिस्टर्स दे या उनका वेलेंटाइन दे, उसके पीछे कुछ कहानिया है, हम बिना सोचे समझे, अंधों की तरह से इस पे लग गए कई बार मैं देखता हूँ, अजमेर जैसे शहर में, जैपुर जैसे शहर में, मदर्स दे पे रैली निकाली जा रहे है, प्ले कार्ड लेके बच्चियां अपने अपने हाथ में जा रहे हैं, इसकूल कॉलेज उनका छोड़वा दिया जाता है, और ये सब मूर्ख सरकारी अध इकारी किया करते हैं, फिर फादर जडे पे निकालते हैं, फिर इस पे निकालते हैं, ये सब तमाशे वाजीद, ये मेकौले हमारे यहाँ छोड़के गया। और वो बार-बार कहता था कि हमें संस्कार देना है, सिक्षा दे पाए, ना दे पाएए वो मेतु का नहीं, अंग पीता जी का नाम है रामदयाल, माता जी का नाम गाहित्री देवी, बेटे का नाम टिंकू, अब मैं पूछता हूँ कि ये रामदयाल और गाहित्री देवी का टिंकू कहा से आ गया, ये रामदयाल और गाहित्री देवी की बेटी का नाम डिंपन, ट्विंकल, बबली, डबली क्या है बबली का मतलब क्या है डबली का मतलब इस तरह के नाम हमने रखे हुए गुज गई अंग्रेज ये था हमारे गाज़ में हम सब मातर भाषा में हिंदी है और रोज घर में बोलते हूं ओ राजीव दिक्षित शी इस माई मिसस तो मैं पूछता हूं रियली क्योंकि यूरोप में मिसस का माने धरम पत्नी को छोड़ कर कोई भी महिला और उनकी धरम पत्नी कहते है ओ राजीव दिक्षित तो मैं पूछता हूं रियली क्योंकि यूरोप में मिस्टर का माने पती को छोड़ कर कोई भी पुरुश और मिस तो बहुत ही खराव है मिस है फ्रेंच शब्द है मिस का माने एक ऐसी महिला जो जिंदी की भर वहश्या वरती करें शादी ना कर सके वो मिस है हम बड़े गर्व से लिखते मिस फलाना मिस धिमाका बिना सोचे समझे और सबसे खतरनाक शब्द यूरोप में है अंकल सबसे खतरनाक क्योंकि जिसके बारे में आपको कुछ बताना ही नहीं हो उसको अंकल बोल दो जिसके बारे में नहीं बताना हो उसको आंटी बोल दो हमारे अंकल आंटी कैसे हो सकते हैं या तो चाचा होंगे या तो काका होंगे या तो मामा होंगे या तो मौसा होंगे या तो ताउ होंगे सब कुछ हमारे या निश्चित है अंकल तो बहुत ही अनिश्चित शब्द है आंटी तो और भी मैं को ले छोड़ गया तो हमने अपने बच्चों से मम्मी बोल डैडी बोल ये बुलवाना शुरू कर दिया मम्मी का मतलब है मरा हुआ और डैडी मरे हुए जैसा और बड़े शौक से बुलवाते हैं मम्मी बोल डैडी बोल अब यूरोप में जो भुशा थी ना वो हमारे कॉन्वेंट में गुज गई यूरोप में क्या टाई लगाना है सूट पहनना क्योंकि ठंड बहुत है हमने यहां पचास डिगरी तेंपरेचर वाले अजमेर में भी टाई लगवा दिया सबको इतनी भेंकर गर्मी है अंदर से पसीना पसीना हो रहा है और कभी-कभी तो रोज में ये द्रश्य देखता हूँ एक दूले राजा जून की गर्मी में शादी करने जा रहा है थ्रीपी सूट और टाई लगा के घोडे पे चड़के बैठे हुए उनको पूछो भाई तुमको सुपर इडियट बनने का यही दिन मिला है कहता है राजी भाई एक दिन तो कर लेने दो तुमको यही दिन मिला है अपनी शादी का ऐसे हमारी भाशा बदल दिया बूशा बदल गया भोजन बदल गया कॉन्वेंट स्कूलों से बच्चे सीख रहे हैं पीजा खाओ, बर्गर खाओ, हॉट डॉग खाओ, कोल डॉग खाओ, चाओ मिन खाओ, नूडल्स खाओ तो उनका भोजन, उनकी भाशा, उनकी भूशा, उनका भजन रॉक म्यूजिक, पॉप म्यूजिक, सब कुछ घुज़ गया अब ये कर दिया सब बंटा था अब ना तो हम भारतिय रह पाए, ना अंग्रेज बन पाए अगर कोई सब्विता खिचली बन जाए, उसका भविश बहुत खराब होता है मुझे कई बार ऐसा लगता है कि या तो हम भारतवासी पूरी ताकत लगा के अपने को अंग्रेज बना लें नहीं तो पूरी इमांदारी से भारतिय हो जाए, ये अधकच्रे ना रहे पीचो क्योंकि इस अधकच्रे पन ने हमारी जेनरेशन्स को, पीडियों को कतम कर दिया तो इस अंग्रेजियत के सिक्षा तंत्र ने जो यूरोप से आया, क्या कया है आज हमारे देश में एक दो और उधारन देता हूँ, कॉन्वेंट स्कूलों में किताबें पढ़ाई जाती हैं, जिन में बिल्कुल इस पष्ट बच्चों को सुनाया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है कि बगत सिंग तो आतंक वादी, उधम सिंग तो आतंक वादी, चंदरशेखर तो आतंक व और महराजा रंजीत सिंग तो लुटे रहे, आप जानते हैं सिख समाज के बहुत प्रतिष्ठित धरम गुरू महराजा रंजीत सिंग, जिनोंने ना सिर्फ अंग्रेजों से लोहा लिया, बलकि मुसल्मानों से भी इस देश को बचाया, उनको लुटे रहा है, हमारे भारत में एक जासी है जिसको जाट कहते हैं, जाटों के बारे में अंग्रेज ये कहा करते थे कि इनकी ताकत बहुत है, इसलिए उन्होंने जाट रेजिमेंट बनाया, आपको मालूम है जाट रेजिमेंट, ऐसे ही जाटों के पैरलल, महराष्ट में है मराठा, वो भी एक तरह से जाटी हैं, तो मराठा रेजिमेंट बनाया, जाट रेजिमेंट बनाया, क्योंकि इनमें ताकत बहुत है, इनका जो डिएने है ना, बहुत स्पेशल किसम का है, लड़ना, लड़ना, मारना, मरना, उनको इसमें मजा आता है, कभी भी अपनी जान की परवा नहीं करेंगे, ह अब ये बच्चे बार बार पढ़ रहे हैं, रोज रोज पढ़ रहे हैं, रोज रोज पढ़ रहे हैं, रोज रोज पढ़ रहे हैं, तो थोड़े दिन में मानी लेंगे कि हाँ बगत सिंग तो आतंकवादी था, उदम सिंग भी आतंकवादी था, क्योंकि एक जूट को दस-बीस साल में सत्य तो होई जाएगा एक अंकॉन्वेंट स्कूल की हिस्ट्री की किताब में मैं पढ़के आया और वो किताब मैंने सम्हाल के रख्यू हुई है जहांसी किरानी लक्ष्वी भाई ने भारत की आजादी के लिए कुछ नहीं किया और उसका जीवन चरित्र लिखा गया है कि वो एक अंग्रेज अधिकारी जोन लेक के प्रेम और मोहबत में ही फसी रही जिंदगी बाई जहांसी किरानी लक्ष्वाई के बारे ऐसी सब चीज़ें पढ़ा ही जा रही है और धीरे धीरे हुआ क्या है इन कॉन्वेंट इस्कूलों के बनाए हुए सिलेवस को भारत सरकार ने सारे देश का सिलेवस बना दिया है पूरे देश का अब संसद में भले ही कितना हंगामा हो लेकिन सरकार कहती है जी सत्य तो यही है क्योंकि अंग्रे जोने लिखा है और हमारे प्रदान बंतरी भी कहते हैं सच्चे सत्यवादी तो अंग्रे जी ही थे जो हमको यह सब सिखा के गए यह इस्थती हमारे देश की है तो ऐसी गंबीर इस्थती में हम सब को सोचना है आज सिक्षट दिवस है तो हम सब सोचें कि इस सिक्षा का क्या करें जो यूरोप से आई है और हमारे देश में जड़ जमा के बैठ गई है मुझे बहुत कष्ट होता है आपको यह बताते हुए कि भारत में जो कॉन्वेंट स्कूल चल रहे है आप जानते हैं इनके पास सबसे ज़्यादा भूमी है भारत देश की मैंने संसद में एक प्रश्ण करवाया था आप यहां बैठे हैं मैं एक दोस्त हैं अखलेश कुमार करके गुरखपुर से और उसके पास के छेतर से संसद हैं मैंने का जिरा यह पूछ तो लो कि भारत में सरकार के बाद किसके पास सबसे ज़्यादा जमीन है तो उत्तर आया कि सरकार के बाद सबसे ज़्यादा जमीन चर्च और उनके कॉन्वेंट स्कूलों के पास है रेलवे से भी ज़्यादा जमीन इनके पास है और हजारों हेक्टेयर जमीन एक एक रुपए के लीज पर दी गई है हजारों हेक्टेयर एक रुपए का लीज दो रुपए का लीज माने साल में वो एक ही रुपएा देते हैं हजारों हेकर जमीन भारत की इस्तेमाल कर रहा है और उनकी मिलकियत है 1820 से अंग्रेजों की सरकार ने ये जमीन देना शुरू किया 2006 तक ये अबाद गती से चालू है हमारी ही जमीन है हमारा ही पानी है हमारे ही संसादन है पहले में क्या सोचता था कि इन कॉन्वेंट स्कूलों में डोनेशन बहुत देती होगी सरकार लेकिन संसद में एक जब सवाल करवाया तो पता चला कि सरकार का डोनेशन तो 10 प्रतिशती है बाकी समाज का डोनेशन अकेले मैं बुंबई का आखड़ा आपको दे रहा हूँ बंबई का बंबई में जितने कॉन्वेंट स्कूल चलते हैं उसमें 92% हिंदू समाज के लड़के लड़कियां पढ़ते 92% दाई परसेंट क्रिश्यन समाज के हैं और बकाया में मुसल्मान है ये है इस्थती तो 92% बिद्यार थी हिंदू समाज के जो पढ़ते हैं बंबई में कॉन्वेंट स्कूलों में वो सब विद्यार थी के माबाप एक साल की फीस के रूप में 18,000 करोड रुपए देते हैं आप सोचते हैं ये रकम कितनी बड़ी है राजिस्थान सरकार के बजट का लगभग आधा बंबई सिर्फ बंबई के कॉन्वेंट फिर कलकत्ता के कॉन्वेंट मद्रास के कॉन्वेंट हैदराबाद के कॉन्वेंट दिल्ली के इन सब को मैंने जोड़ना शुरू किया फिर B-class cities के कॉन्वेंट जैसे अजमेर है जैपुर है ऐसे शहर्ट फिर C-class कुल कॉन्वेंट स्कूलों में साल का भारतिय समाज के द्वारा एक लाख करोड रुपई से जादा का डोनेशन और फीस दी जा रही है हमसे पैसा ले रहे हैं और हमारे ही बच्चों का दिमाग घुमा रहे हैं और ऐसे ऐसे दिमाग घुमाए जाते हैं एक कॉन्वेंट स्कूल के खिलाफ मैंने मुकदमा दाखिल किया हुआ है गुजरा थाई कोड में मामला क्या था छोटे छोटे बच्चे वहाँ पढ़ने को आते हैं तो उन बच्चों को लेने के लिए बस जाती है तो ड्राइवर को कहा जाता है कि जान बूज के बस बंद कर देना तो कभी भी वह ड्राइवर बस बंद कर देता है फिर बच्चों को कहता देखो बस खराब हो गई तुमहरे भगवान का नाम लो तो बच्चे का नाम लेते हैं अनुमान जी का राम का बस चालू नहीं होती फिर वो कहता देखो तुमारे भगवान तो कमजोर है ये तो चालू नहीं हो रहे अब इसा मसी का नाम लो जैसे ही बच्चे इसा मसी का नाम लेते हैं वो तुरंत स्टार्ट कर लेता है तो तीन-तीन साल के बच्चों के दिमाग में आ जाता है रहे इसा मसी तो बहुत ताकत वा रहे फिर वो बच्चे आके अपने घर में मम्मी पपा को बोलते हैं और ये देखो हमारी बस खराब हो गई थी हमने इसा मसी का नाम लिया वो चालू हो गई ये मैंने एक घर में एक बच्चे के मुझ से सुना उस दिन मेरी आत्मा हिल गई मैंने का ये हो क्या रहा है आज मैं आपके यहां आने से पहले शाहपुरा एक छोटे से नगर में था तो वहाँ पर राम सनही संपरदाय के एक बड़े संथ हैं उन्होंने तो कहा कि इतना ही नहीं होता कॉन्वेंट स्कूल में आगे भी होता है बच्चे जो छोटे छोटे होते ना जिनके मन भोले भाले हैं उनको एक ठेल खिलाया जाता है कि उनके राम और क्रश्न है ना उनकी मूर्तियां बनाई जाती है मैटल्स की और बच्चों को दिया जाता है फिर वो कहते हैं कि सुमिंग पूल में उनको तैराओ तो बच्चे उनको डाल देते हैं वो सब डूब जाती है क्योंकि मैटल्स की तो कहते हैं देखो तुमारे भगवान डूब गई फिर उनी छोटे-छोटे बच्चों को काष्ट की मूर्तियां दी जाती है लकडी की इसा मसीजी के ते तैराओ तो वो तैर नह लगती है तो बच्चों को कहते हैं देखो इसा मसीजी इतने ताकतवर हैं कि वो तैर सकते हैं रामकृश्न तो डूब गई तो तुमको भी तो लोकमा ने तिलकी इस बात को फिर याद करें दुश्मन हमसे ताकतवर हैं बहिशकार करो और असहीयोग करो बाद में गान्दी अशद विद्यार्थी हमारे हैं जो वहां पढ़ने जा रहे हैं इनको रोको और हम इसको अपने घर से शुरू करें कि हम हमारे घर के किसी बच्चे को कॉन्वेंट में नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि हम उसको बास्टर्ड नहीं बनाएंगे वो इंजिनियर बने न बने स्कूल चलते हैं उनमें बेजेंगे फिर आप कहेंगे उनमें सुख सुविदाएं कम हैं बढ़ जाएंगी जब धनका प्रवाह कॉन्वेंट स्कूलों से भारतिये स्कूलों की तरफ होगा तो सुविदाएं भी बढ़ जाएंगे आप सोचो अठारे हजार करोर रुपया बंबई के कुछ कॉन्वेंट स्कूल को हर साल मिलता है इतना ही रुपया आरी समाज के गुर्कुलों को मिल जाए या सनातन समाज के लोगों को मिल जाए या किसी और संस्थाओं को मिल जाए जो भारतियता आधारित गुर्कुल चलाते हैं तो वो सुख सुविदाओं वाल ब्लैक बोर्ट नहीं है, सामान ने जरूरतों की चीज़ें जैसे संडास घर होना चाहिए, वो भी नहीं है, तो ये इसलिए कि धन की कमी है, धन का प्रवाव उस तरफ है, इसको मोड़ दो, तो समाज में एक बहस चले इस पर, कि ये कॉन्वेंट इसकूल आए कहा से है, उनक भावना मेरे मन में है, मैंने इसके लिए एक और प्रयाश शुरू किया है, बहुत लोग जब कहते हैं कि राजी भाई, विकल्क दो, तो हमने खुद अपने इस आज़ावी बचाव आंदुलन की तरफ से छे गुर्कुल बनाना शुरू किया है, और वो लगबग एक साल मे शुरू हो जाएं, उन सभी गुर्कुलों को वैसे ही पढ़वाना है, जैसे कभी 200 साल पहले था, वही 18 विशे हमने चुने हैं जो 200 साल पहले पढ़ा हो जाएं, और हमारे गुर्कुलों की ये मानिता रही है कि सिक्षा और विद्या सब के लिए, किसी एक के लिए नहीं, आप तो जानते हैं कि भारतिये शास्त्र कहते हैं कि सिक्षा विद्या और न्याएं और चिक्सा सब को निशुन को उपलब्द होनी चाहिए, बिना किसी बेढ़ा होगे, तो हमने सोचा है कि कम से कम सिक्षा और विद्या तो निशुन को उपलब्द कराएं, तो हमारे गु गंटे श्रम दान करना पड़ेगा या तो दो गंटे वो चरका चलाएं या तो दो गंटे खेत में काम करें या तो दो गंटे वो साबुन बनाएं मंजन बनाएं वाशिंग पाउडर बनाएं उनको हम विकवाएंगे और उसके लिए मार्केटिंग नेटवर्क खड़ा कर रह कम से कम हरेक के पास धाई से तीन लाख रुपए होगा जो उसके अपने श्रम की कमाई होगी उससे वो अपना कोई व्यवसाय शुरू कर सकेगा दो हजार रुपए की नौकरी के लिए नहीं भागेगा और इन सारे गुरकुलों को हम ग्यान आधारित बना रहे हैं डिगरी आ हमारे पास डिगरी क्या है डिगरी कोई महत्तु की नहीं होती है चरक रिशी की क्या डिगरी थी शुशुरुत रिशी की क्या डिगरी थी सांकी दर्शन की जिनोंने पूरे दुनिया को बता दिया उनकी क्या डिगरिया थी खगोल शास्त्र में इतने बड़े-बड़े रि जोवी शताद्बी में तो हिंदुस्तानियों को मालूम था कि सूर्य और प्रतवी की दूरी कितने हैं। तो ये जितनी महान बातें करने वाले लोग इन के पास, किसी के पास दिगरी नहीं थी, जियान उँचा होता है, डिगरी नहीं होती है। तो हम वही ज्यान आधारित, सिक्षा और विद्या लाना चाहते हैं। अभी शुरू में हम शायद माइनॉरिटी में होंगे, लेकिन हर माइनॉरिटी समय में मैजॉरिटी हो जाती है। कौन जाने कल को ये अभियान चल पड़ा, तो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो आज हम शुरू कर रहे हैं, हो सकता है थोड़े दिन में ये हजारों लाखो हो जाएं। लेकिन इसमें आप सब का प्रयास होगा तो होगा। अकेले हम करेंगे तो नहीं होगा। तो आप भी इसमें लगें, हम भी लगें हैं। और आप मेंसे जो आरे समाजी हैं उनके लिए तो ये बहुत आसान है। मैंने एक पाठिकरम तयार किया है। आरे समाज के जितने गुरुकुल भारत में चलते हैं, उनको हम वो दे सकते हैं। हमारा उस पर कोई कॉपी राइट नहीं है, सब को कॉपी करने का कम्प्लीट राइट है। क्योंकि हम मानते नहीं कि ग्यान पर किसी का विशेश अधिकार है। ग्यान तो सब के लिए है। मैंने कहीं से लिया आपको दिया आप किसी और को दे दीजे तो आरे समाज के सभी गुरुकलों को मैं दे सकता हूँ और दूसरे गुरुकलों को दे सकता हूँ वहां भी ये साथ साथ शुरू हो जाए हम उप्रयास करें आप भी करें तो हो सकता है तीन चार साल में इस देश की सिक्षा का ढाचा और दिशा दोनों बदल जाए ऐसे अभीष्ट की काम ना करके आपके पास आया आपने बड़े दिहान चानते से सुना आपका आभारी हूँ इन बातों को किसी और को भी सुनाइंगे तो और आभारी रहूँगा कुछ बातें ऐसी मैंने कही हूँ जो आपको अच्छी न लगी हो तो उनको यहीं छोड़ कर जाएए उसके लिए माफी चाहता हूँ धन्यवाए